Hello everybody, welcome to JEE पे जी सीरीज। मैं हूं अर्पित नामा from a favourite free learning platform, जहां पे आप सब पढ़ सकते हो Physics, Chemistry, Maths, Biology absolutely for free at LearnoHub.com। तो ऑलमोस्ट अपन जो जितने भी इंपॉर्टेंट इफेक्ट थे वो अपन खत्म कर चुके हैं। अब अपन बात करने वाले हैं आज के टॉपिक में Aromaticity के ऊपर, ठीक है। इससे काफी ज्यादा क्वेश्चंस आए हुए हैं, मैंने भी बहुत सारे क्वेश्चंस ऐसे देखे हैं जिसमें एरोमेटिक कंपाउंड से आए हुए हैं, ठीक है। लेकिन वो जो क्वेश्चन है काफी ज्यादा इजी होते हैं, बस आपको मैं थोड़ा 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 सा टॉपिक समझा दूंगा, आपको पूरा ही समझ में आ जाएगा, ठीक है। थोड़ा मतलब बहुत हो जाता है। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं Aromaticity से। तो जब कभी भी आप Aromaticity पढ़ना स्टार्ट करते हो तो यहाँ पर सबसे पहली बात आती है हकल्स रूल की, ठीक है। हकल्स रूल क्या होता है वो सबको पता है, four N plus two pi होता है। एक बार मैं आपको रीड कर देता हूँ, देखो क्या लिखा है। According to which a planar monocyclic conjugated system having four n plus two pi delocalized electrons are known as aromatic compound, ठीक है। एरोमेटिक से क्या मतलब होता होगा सर, ठीक है, तो मैं आपको थोड़ा सा बस ब्रीफ में बताऊंगा कि जो एरोमेटिक है ना, ये जो वर्ड है ये कहां से आया था आपका, अरोमा से आया था, ठीक है। कहां से आया था ये, अरोमा से आया था, बस इतना समझ लो अभी तो। अब ये दिखता कैसे है, जैसे कि बेंजीन की अगर अपन बात करते हैं तो बेंजीन कैसा दिखता है, देखो ये क्या है, मोनोसाइक्लिक, ये हो गई मोनोसाइक्लिक, एक ही टाइप के बॉन्ड है, एक ही टाइप सब में कार्बन कार्बन ही है, ठीक है। कॉन्जुगेटेड मतलब कि double single double single double, मतलब अल्टरनेटेड डबल बॉन्ड आपको यहां पर देखने को मिल रहा है, या फिर जिसको मैं बोल सकता हूं ये हर एक डबल बॉन्ड में एक पाई इलेक्ट्रॉन होता है, ठीक है। पाई इलेक्ट्रॉन दो होता है, पाई बॉन्ड होता है, राइट, ठीक है। तो मतलब यहां पर आपको पाई इलेक्ट्रॉन का सिस्टम दिख रहा है जो कि अल्टरनेटेड प्रेजेंट है। ओके, तो देखो अपन ने पहला वाला समझा कि प्लेनर होता है, एक तो प्लेनर होना चाहिए, मोनोसाइक्लिक कॉन्जुगेटेड सिस्टम होना चाहिए। कॉन्जुगेटेड मतलब कि भाई lone pair single double plus single double minus single double, ये सारी की सारी कॉन्जुगेशन होती है, ठीक है। अब ये फॉलो करना चाहिए आपका four N plus two pi. ये क्या होता है इसको समझो, four n plus two pi electrons, right, pi electrons. इसका मतलब क्या है कि यहां पर इसमें जितने भी पाई इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, अगर मैं n की वैल्यू रखता हूं यहां पर वन, अब n क्या है, n है मेरा नंबर ऑफ रिंग, ठीक है। n यहां पर क्या है आपका, n है आपकी number of ring, okay, number of ring. अब ध्यान से देखना, अगर मैं बेंजीन की बात करूं तो आपको कितनी रिंग दिख रही है, एक ही रिंग दिख रही है, राइट, ठीक है। तो यहां पर अगर मैं n की वैल्यू को पुट करता हूं फॉर बेंजीन, तो मैं यहां पे लिख रहा हूं फॉर बेंजीन, सेंटर में लिख लेते हैं अपन फॉर बेंजीन।
फॉर बेंजीन यहां पर है एन की वैल्यू कितनी है, वन है, क्यों, एक ही रिंग दिख रहा है आपको, तो अगर मैं इसको वैल्यू को यहां पर पुट करूंगा तो four into one plus two pi, ठीक है, तो कितने इलेक्ट्रॉन आएंगे, देखो सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन आएंगे। अगर ये सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन मुझे इसमें दिख रहे हैं, इसका मतलब यस कि बेंजीन आपका एरोमेटिक है या नहीं। अब कैसे चेक करते हैं, चलो देख लेते हैं। अब कंफ्यूज कहां पे हो जाओगे, एकदम स्टार्ट कर रहे हैं, जो लोग रिवाइज कर रहे हैं उनको तो पूरा प्रॉपर पता है। देखो पाई इलेक्ट्रॉन्स मतलब कि हम सभी जानते हैं कि जो डबल बॉन्ड है, ठीक है, जो आपका डबल बॉन्ड होता है, डबल बॉन्ड होता है, ठीक है, उसमें होता है one sigma bond, one sigma bond और एक होता है आपका पाई बॉन्ड, ओके। और हम सभी जानते हैं जो बॉन्ड होते हैं, कोई भी बॉन्ड हो, सिग्मा बॉन्ड हो, पाई बॉन्ड हो, कोऑर्डिनेट बॉन्ड हो, कोवलेंट बॉन्ड हो, कोई भी बॉन्ड हो, कोई दिक्कत नहीं उसमें। ये जो बॉन्ड होता है ये दो इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग से बनता है, ठीक है। तो अगर मैं आपसे पूछता हूं कि एक सिग्मा बॉन्ड में कितने इलेक्ट्रॉन, तो दो इलेक्ट्रॉन, एक पाई इलेक्ट्रॉन में कितने बॉन्ड, अ, कितने इलेक्ट्रॉन, तो दो इलेक्ट्रॉन, ठीक है, वही चीज, ठीक है। तो यहां पर देखो, यहां पर डबल बॉन्ड में एक पाई बॉन्ड है, तो मैं ये बोलूंगा कि दो पाई इलेक्ट्रॉन्स हैं, दो पाई इलेक्ट्रॉन्स होंगे। अब इसको इसमें लगाओ, ठीक है, ये है आपके पास बेंजीन, कितने पाई बॉन्ड हैं सर, तीन पाई बॉन्ड हैं, तीन पाई बॉन्ड है, क्योंकि तीन डबल बॉन्ड है तो तीन पाई होंगे, तीन सिग्मा होंगे, राइट, ठीक है, बढ़िया। चलो देखो, तो यहां पर आपके पास तीन पाई बॉन्ड है, मतलब टोटल थ्री इंटू टू अगर मैं करूंगा तो मेरे पास सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन्स हैं, ठीक है, जो कि यहां पर भी सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन आ रहा है, और अगर एन की वैल्यू मैं वन पुट कर रहा हूं तो भी सिक्स आ रहा है। तो मतलब कि ये जो बेंजीन है, यस, ये एरोमेटिक है। क्यों? क्योंकि ये हकल रूल को फॉलो कर रहा है। समझ में आ गया? तो मतलब एरोमेटिक कंपाउंड को सबसे पहला जो चरण है वो क्या पास करना पड़ेगा कि वो हकल रूल फॉलो करना चाहिए, ठीक है। तो सबसे पहले मैं आपको एक बार सारे रूल लिखा देता हूं। देखो क्या क्या होता है। पहला वाला, पहला है आपका कि वो होना चाहिए आपका प्लेनर, ठीक है। प्लेनर मतलब कि एक ही प्लेन पे होना चाहिए पूरा का पूरा कंपाउंड, एक ही प्लेन पे प्लेनर होना चाहिए, ठीक है। सेकंड क्या करना चाहिए, वो हकल रूल को फॉलो करना चाहिए, फॉलो हकल रूल, ठीक है। सो जरूर लिख लेना four N plus two pi बगल में, four N plus two pi लिखना जरूरी है, ठीक है। चलो अब थर्ड है कि वहां पर क्या होना चाहिए, कॉन्जुगेशन होना चाहिए, जो कि हकल रूल खुद बोल रहा है। देखो alternate double single double single bond है, ठीक है। चलो और फिर चौथी चीज जो होती है, जो आपका कार्बन है, वो होना चाहिए sp2 हाइब्रिडाइज, sp2 हाइब्रिडाइज होना चाहिए, ठीक है। तो ये कुछ ऐसी कंडीशंस हैं जो कि फॉलो करना ही चाहिए, तब जाके जो कंपाउंड है अपन उसको एरोमेटिक कंसीडर करते हैं। क्लियर है? चलो अब अगर मैं बेंजीन की बात करता हूं भाई, ठीक है, बेंजीन में मैं पूछता हूं आपसे कि देखो क्या क्या फॉलो कर रहा है। ये प्लेनर है, हाँ प्लेनर है। क्या कॉन्जुगेशन है इसमें? देखो double single double, double single double, double single double, conjugation भी है। चलिए बढ़िया। तीसरी चीज देखते हैं, क्या ये हकल रूल फॉलो कर रहा है, तो अपन ने अभी लगा के देखा। क्या ये sp2 हाइब्रिडाइज है, तो चलो देख लेते हैं। यहां पर अगर मैं सिर्फ इस कार्बन की बात करता हूं, ठीक है, हर एक कार्बन के पास बेंजीन में एक एक हाइड्रोजन होता है। ये हाइड्रोजन, यहां हाइड्रोजन, यहां हाइड्रोजन, यहां हाइड्रोजन, यहां हाइड्रोजन और एक ही होगा यहां पर भी हाइड्रोजन, ठीक है। तो अब अगर आप देखो इस, इस कार्बन को ध्यान से देखो तो डबल बॉन्ड यहां पर है, यहां पर एक बॉन्ड है, यहां पर एक बॉन्ड है, तो टोटल कितने बॉन्ड बना रहा है, एक दो तीन, दिख रहा है ना, तीन सिग्मा है, ठीक है। तो तीन सिग्मा बॉन्ड है, तो मैं यहां पर लिख देता हूं, देखो तीन सिग्मा बॉन्ड है प्लस एक क्या है आपका, देखो एक पाई इलेक्ट्रॉन है, पाई बॉन्ड है टोटल, मतलब टोटल बॉन्डिंग कितनी है, तीन है। अगर मैं आपको उस हिसाब से बताऊं, देखो कैसे निकालोगे आप हाइब्रिडाइजेशन, जो कार्बन जितनी चीजों से अटैच है माइनस वन, ठीक है, तो देखो कितना हो जाएगा, देखो इसको हटाते हैं अभी, ध्यान से देखना, ठीक है। ये वाला जो कार्बन है ये एक इससे अटैच है, ठीक है, वन, ये वन, ये टू और एक हाइड्रोजन खुद, मतलब तीन एटम से जुड़ा हुआ है वो कार्बन, तीन बॉन्ड बना रहा है, तो मैं करूंगा थ्री माइनस वन मतलब कि टू, तो जो आ गया मेरा यही है आपका sp2 हाइब्रिडाइजेशन, sp2 हाइब्रिडाइजेशन। बाकी सारे के सारे सिमेट्रिकल हैं, ये वाला भी sp2 होगा, ये वाला भी sp2 होगा, ये भी sp2 होगा, ये भी sp2 होगा, सारे के सारे जो कार्बन है वहां पर sp2 हाइब्रिडाइज हैं। तो yes, benzene is a aromatic compound. Clear है, समझ में आ गया, ठीक है। तो ऐसे आपको चीजों को निकालना रहता है, क्लियर। अब सर कभी लोन पेयर आ गया तो लोन पेयर को लिखेंगे अपन, ठीक है, वो मैं आपको आगे बताता जाऊंगा कैसे निकालते हैं sp2 और सारी की सारी चीजें। क्लियर है, अभी तक इतना क्लियर है? चलो इतना लिखो फिर अपन आगे चलते हैं। देखिए जैसे एरोमेटिक होते हैं वैसे दो चीजें और होती हैं, एक होता है नॉन एरोमेटिक और एक होता है आपका एंटी एरोमेटिक, तो उनके बारे में जान लेते हैं सबसे पहले, ठीक है। तो फिर अपन आगे चल के फिर उनके एग्जाम्पल भी देखेंगे। एरोमेटिक हमने देखा कि भैया साइक्लिक होना चाहिए, ओके, डिलोकलाइजेशन ऑफ इलेक्ट्रॉन होना चाहिए, ठीक है, प्लानर होना चाहिए, मतलब कि जितने भी एटम है वो एक ही प्लेन पे होने चाहिए, sp2 या फिर sp हाइब्रिडाइजेशन तो होना ही होना चाहिए। हकल रूल को फॉलो करे, एन की वैल्यू कितनी हो सकती है, वन टू थ्री फोर कुछ भी हो सकती है, फोर एन प्लस टू पाई को वो फॉलो करना चाहिए ये वाला, ठीक है, जैसे कि एग्जाम्पल आपका बेंजीन।
अब अपन चलते हैं नॉन एरोमेटिक पे। नॉन एरोमेटिक क्या है, देखो साइक्लिक तो होना ही चाहिए, साइक्लिक तो उन्हें करना ही करना है। नो डीलोकलाइजेशन ऑफ इलेक्ट्रॉन, यहां पर कोई भी डीलोकलाइजेशन का इलेक्ट्रॉन ना हो, प्लेनर ना हो, ठीक है, और हकल रूल भी अप्लाई ना हो। मतलब सिर्फ एक ही कंडीशन है, एक ही कंडीशन है कि वो साइक्लिक हो, ठीक है। बाकी का अगर कुछ भी चीज इसमें से एरोमेटिक में से फॉलो नहीं कर रहा है तो वो अपन बोलेंगे कि वो क्या है, नॉन एरोमेटिक है, ठीक है, समझ में आ गया। चलो एंटी एरोमेटिक में क्या होगा, आधी से ज्यादा चीजें सेम है, ध्यान से देखो। साइक्लिक होना चाहिए, डीलोकलाइजेशन ऑफ इलेक्ट्रॉन होना चाहिए, प्लेनर होना चाहिए, पर यहां पर ये फॉलो करता है फोर एन पाई इलेक्ट्रॉन, ठीक है, फोर एन पाई इलेक्ट्रॉन, ठीक है। तो देखो अब जब कभी भी आपको एक कंपाउंड में फोर के मल्टीपल में पाई इलेक्ट्रॉन आ रहे हैं, मतलब कि आपका फोर हो, एट हो, ट्वेल्व हो, सिक्सटीन हो, ऐसे ऐसे आ रहे हैं, तो आपके दिमाग में एक चीज जरूर आनी चाहिए कि ये हो सकता है कि ये कंपाउंड एंटी एरोमेटिक हो। सर आप इतने कॉन्फिडेंस के साथ कैसे बोल सकते हैं? ध्यान से देखो, यहां पर क्या है, फोर इंटू एन दिख रहा है ना, फोर एन है, पाई इलेक्ट्रॉन को अभी जाने दो, फोर एन है और एन की वैल्यू जीरो हो सकती है, एन की वैल्यू वन हो सकती है, टू हो सकती है, थ्री हो सकती है, तो फोर के तो मल्टीपल में ही आएगा ना, फोर के तो मल्टीपल में ही आएगा, और मल्टीपल में आएगा तो मैं उसको बोल सकता हूं कि यस ये कंपाउंड जो है वो एंटी एरोमेटिक हो सकता है। क्लियर है? बहुत सिंपल, कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होना। हकल रूल फॉलो करे, sp2 हो, प्लेनर हो, ठीक है, तो आपका एरोमेटिक। कुछ भी फॉलो ना करे तो नॉन एरोमेटिक, ठीक है। अगर उल्टा फॉलो कर रहा है कि फोर एन पाई वाला इलेक्ट्रॉन फॉलो कर रहा है और बाकी सारे चीजें सेम है, sp2 है, प्लेनर है, कॉन्जुगेशन है, ठीक है, तो वो आपका हो जाएगा एंटी एरोमेटिक। क्लियर है ना? एरोमेटिक का उल्टा एंटी एरोमेटिक, बस ये फॉलो नहीं करेगा, ठीक है। जैसे कि आपका ये इलेक्ट्रॉन दिख रहा है, ठीक है, ये वाला कंपाउंड दिख रहा है, देखो यहाँ पे कंपाउंड कैसा दिख रहा है आपको, तो मैं जरा कलर चेंज करूंगा, डब्बा बनाऊंगा, इसको क्या बोलते हैं जल्दी बोलो, साइक्लोब्यूटेन, बहुत बढ़िया। अगर मैंने यहाँ पर एक सिंगल बॉन्ड लगा दिया तो ये ब्यूटीन हो जाएगा, बढ़िया, ठीक है, और लगा दिया तो ब्यूट डाइइन हो जाएगा, बढ़िया, ऐसी समझना, ठीक है। अब मैं पूछ रहा हूं एंटी एरोमेटिक है कि एरोमेटिक है, तो ध्यान दो कैसे निकालोगे, यहां पर ध्यान दो, ये कार्बन कौन सा है सर, sp2 हाइब्रिडाइज है। कैसे? जैसा कार्बन बेंजीन में था वैसे यहाँ पे भी है, एक बॉन्ड, दो बॉन्ड, तीन बॉन्ड, और कार्बन है ही, हाइड्रोजन है ही उसके पास, बिल्कुल sp2 है ये, ठीक है, तो sp2 हो गया। साइक्लिक है, हाँ सर हर जगह से बंद है, साइक्लिक है। प्लेनर है, हाँ जी प्लेनर है। कॉन्जुगेशन है, double single double, double single double, ठीक है सर, यहां पर क्या है आपका कॉन्जुगेशन भी है, ओके। अब यहां पर आज बात ही है आज कि फोर, क्या ये हकल रूल फॉलो कर रहा है, कितने पाई इलेक्ट्रॉन्स हैं इसके पास, इलेक्ट्रॉन्स की बात कर रहा हूं तो ये है चार पाई इलेक्ट्रॉन, चार पाई क्या ये फोर के मल्टीपल में है? बिल्कुल है जी, बिल्कुल है। ध्यान से देखो ना, फोर इंटू अगर मैं वन करूंगा तो कितना आएगा आपके पास, चार ही आएगा। तो मतलब एन की वैल्यू यहाँ वन है, तो मतलब ये फॉलो कर रहा है फोर एन पाई इलेक्ट्रॉन, ना कि four n plus two pi electron. अगर मैं यहाँ पर वन रख दूंगा तो सिक्स आएगा, ठीक है, तो छह तो नहीं आ रहा है, चार आ रहा है, तो ये क्या हो जाएगा आपका एंटी एरोमेटिक। ओके, समझ में आ गया। अब अपन एग्जाम्पल देखेंगे, आपको पूरी चीजें क्लियर हो जाएगी। Two pi electron system, four pi, six pi, eight pi, इन सब के बारे में बात करेंगे। इतना लिख लो, फिर सीधे सीधे आगे चलते हैं। चलो स्टार्ट करते हैं आपका किसके, टू पाई इलेक्ट्रॉन से, ठीक है। टू पाई इलेक्ट्रॉन से मतलब कोई भी ऐसा सिस्टम जिसके पास दो पाई इलेक्ट्रॉन हो तो वो किस चीज में आएगा, ठीक है, एरोमेटिक, नॉन एरोमेटिक कैसे पहचानोगे, तो इसकी बात करते हैं। चलो देखो, मेरे पास ये दिख रहा है आपको ट्रायंगल और प्लस बीच में प्लस है, इसका मतलब क्या है, इसका मतलब कुछ और नहीं, इसको मैं ऐसे लिख सकता हूं। देखो इसको मैं लिखूंगा, ये ट्रायंगल है, ठीक है, मतलब गोला का मतलब होता है अंदर कि वहां पर एरोमेटिक है, मतलब यहां पर क्या है, बॉन्ड घूम रहा है, एरोमेटिक नहीं है, बॉन्ड घूम रहा है, ठीक है। तो देखो इसका मतलब यह है कि यहां पर कोई ना कोई तो ऐसा बॉन्ड होगा और उसके ऊपर एक प्लस चार्ज है, तो यहां पर एक प्लस चार्ज होगा, तो ऐसा दिखता है, ठीक है, समझ में आ गया। फिर से देखो एक बार बताता हूं, यहां पर क्या है कि ये आपको जैसे ही ट्रायंगल दिख रहा है और आपको अगर बीच में ऐसे गोला दिख रहा है, ठीक है, सर्कल दिख रहा है, इसका मतलब क्या है कि यहां पर कहीं ना कहीं पाई इलेक्ट्रॉन्स घूम रहे हैं, तो ये हो गया मेरा एक बॉन्ड, ठीक है, यहां पर पाई इलेक्ट्रॉन लगा दिया मैंने और एक उसके ऊपर प्लस है, क्यों, अंदर बता रहा है कि उसके ऊपर प्लस है। अब ये क्या होगा, एरोमेटिक होगा या नॉन एरोमेटिक होगा, तो इसको पहचानना है, ठीक है। तो ध्यान से देखो कैसे समझेंगे। ये वाला जो आपको कार्बन दिख रहा है, क्या मैं इसको बोल दूं कि ये क्या है आपका कार्बोकैटायन है, ये क्या है मेरा कार्बोकैटायन, क्योंकि इसके ऊपर क्या है, पॉजिटिव चार्ज है, ठीक है। और कार्बोकैटायन है, इसके मतलब कि क्या है, इसके पास इलेक्ट्रॉन की कमी होगी, आठ इलेक्ट्रॉन नहीं होंगे, छह इलेक्ट्रॉन होंगे, ठीक है। इसका मतलब ये जो कार्बन है अभी किसके जुड़ा हुआ है, एक ये वाला एटम, एक ये वाला एटम, और इसके पास एक हाइड्रोजन होगा ही होगा, ठीक है, एक एटम बस नहीं होगा, ठीक है। मतलब कि ये क्या होगा, sp2 हाइब्रिडाइज है, sp2 हाइब्रिडाइज है, ठीक है। जितने भी कार्बोकैटायन हैं वो आपको sp2 हाइब्रिडाइज ही मिलते हैं। कार्बोएनायन में थोड़ी सी चीजें अलग होती हैं। अब ध्यान से समझना जरा, देखो क्या होगा। अब अगर मैं आप एरोमेटिक के लिए मुझे जानना है तो मैं क्या, क्या देखूंगा सबसे पहले, क्या ये प्लेनर है, ठीक है। तो देखो बिल्कुल प्लेनर है ये वाला, ठीक है, प्लेनर है ये। दूसरी चीज, क्या ये साइक्लिक है? अरे यार बिल्कुल ही है, साइक्लिक भी है ये वाला तो, ठीक। क्या ये इसके जो कार्बन है वो sp2 हाइब्रिडाइज है? बिल्कुल sp2 हाइब्रिडाइज दिख रहा है मुझे। क्या यहां पर कॉन्जुगेशन है? हाँ, ये चेक करना पड़ेगा। देखो कॉन्जुगेशन अगर मैं देखना चाहूं तो देखो प्लस सिंगल डबल, ठीक है, डबल सिंगल प्लस, मतलब अगर मैं बनाऊं तो ये क्या होगा, ये वाला बॉन्ड इधर शिफ्ट होगा, ठीक है, ये वाला बॉन्ड इधर शिफ्ट हो जाएगा तो यहाँ पे प्लस हो जाएगा, ठीक। अब क्या होगा, जब ये वाला बॉन्ड इधर शिफ्ट होगा तो यहाँ पर प्लस हो जाएगा, तो मतलब यहाँ पर कॉन्जुगेशन तो मुझे देखने को मिल रहा है, ठीक है, कॉन्जुगेशन तो मुझे देखने को मिल रहा है, तो ये कॉन्जुगेट भी है। चलिए ठीक है, तो मेरे पास तीन चार कंडीशन तो फॉलो हो गई। क्या ये हकल रूल फॉलो कर रहा है या नहीं कर रहा है, उसके ऊपर बात आती है। तो इसके पास कितने इलेक्ट्रॉन है भाई, देखो two pi electron, two pi electrons हैं, सिर्फ दो पाई है, है ना। तो क्या ये हकल रूल फॉलो कर रहा है, ध्यान से देखना आप। देखो उसमें क्या होता है, four n plus two pi, four n plus two pi. अगर एन की वैल्यू जीरो है, अगर एन की वैल्यू जीरो है तो ये क्या आएगा, टू पाई आएगा सिर्फ, ठीक है। तो मैं ये बोल सकता हूं कि हाँ ये क्या है, हकल रूल भी फॉलो कर रहा है, मतलब कि ये नॉन एरोमेटिक तो हो ही नहीं सकता, चांस ही खत्म हो जाता है, क्यों, कॉन्जुगेशन दिख गया। दूसरी चीज प्लानर है, ठीक है, तो वो तो गया। एंटी एरोमेटिक कब होता, जब ये हकल रूल फॉलो नहीं करता, four n pi electron follow करता। फोर एन तो कर ही नहीं सकता क्योंकि फोर उसका मिनिमम वैल्यू है, अगर एन की वैल्यू वन होगी तो फोर आएगा वैल्यू, टू तो आ ही नहीं सकता, टू के लिए आपको एन की वैल्यू हाफ बननी पड़ेगी तब जाके ही आएगा, ठीक है। इसलिए यहां पर ये क्या है कि हाँ जी ये क्या है आपका एरोमेटिक कंपाउंड है, ऐसे समझ में आ गया, ठीक है। तो ये क्या है आपका एरोमेटिक कंपाउंड, एरोमेटिक कंपाउंड ऐसे पहचानेंगे। अब इसकी बात करते हैं, ये थोड़ा सा पेचीदा एग्जांपल है, ठीक है, तो ध्यान से देखना यहां पर क्या होता है। यहां पर अपन जब ऐसे कंपाउंड को हम स्टडी करते हैं तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, इस हाइड्रोजन को पहले ही निकाल देते हैं, तो यहां पर नेगेटिव आएगा, ठीक है, और ये हाइड्रोजन पहले निकल जाएगा तो यहां नेगेटिव आएगा, ठीक है। अब देखो मतलब क्या ये प्लेनर है, प्लेनर तो दिख रहा है सर, ठीक है। चलो अब यहां पर देखो तो क्या ये यहां पर कॉन्जुगेशन में है, negative single double, negative single, negative single double, ठीक है, और डबल सिंगल डबल ये भी है, तो कॉन्जुगेशन में भी है। अब ये वाला थोड़ा सा आप देखो कि ये क्या होगा, ठीक है, क्या ये हकल रूल फॉलो कर रहा है। देखो यहां पर क्या आ रहा है आपका, पाई इलेक्ट्रॉन कितने हैं, एक दो तीन चार, जितने जो भी, ध्यान से सुनो एक चीज तो, जो भी नेगेटिव चार्ज कॉन्जुगेशन में पार्ट लेगा उसके ही पाई इलेक्ट्रॉन को आप गिनोगे, बाकी किसी को नहीं गिनते, ठीक है, समझ में आ गया। चलो मैं आपको आगे भी बताऊंगा, ठीक है। तो ये वाला थोड़ा पेचीदा एग्जाम्पल है, इसको आप एक बार ध्यान से देखना, पूरा का पूरा समझ में आ जाएगा। मैं खुद बोल रहा हूं ये चीज। कितने पाई इलेक्ट्रॉन दिख रहे हैं, टू पाई, इसलिए ये टू पाई इलेक्ट्रॉन में इसमें आया है। इसकी बात करो, अब देखो यहाँ पे, यहां पर ध्यान से देखो, अब ये है आपका क्या, फिर से वही आ गया साइक्लोप्रोपेन और यहां नेगेटिव चार्ज। अब इस टाइम, इस टाइम पे ये क्या है आपका, कार्बोएनायन है, ये क्या है, कार्बोएनायन।
मतलब कार्बन के ऊपर नेगेटिव चार्ज। ओके, ठीक है, समझ में आ गया। चलो देखो, तो क्या ये प्लेनर है? हाँ प्लेनर तो ये है। क्या ये साइक्लिक है? हाँ ये साइक्लिक भी है। क्या इसमें कॉन्जुगेशन है? सीपीसी कॉन्जुगेशन है। देखते हैं, देखो negative single double double single negative, हर साइड से कॉन्जुगेशन है, ठीक है, तो कॉन्जुगेशन भी दिख गया। क्या ये कार्बन sp2 हाइब्रिडाइज है या नहीं, इसके बारे में जानते हैं। आ जाओ, देखो ये जो कार्बन है, क्या मैं इसको ऐसे लिख दूं आपके लिए अभी हाल? देखो यहां पर C H single bond C H double bond C H और ये सिंगल बॉन्ड, यही होगा, और इसके ऊपर आएगा एक नेगेटिव चार्ज अलग से, ठीक है ना। तो देखो एक दो तीन और यहां पर सी एच टू कर दो, ये ऐसा बन जाएगा, ठीक है। अब यहां पर ध्यान से देखो, इसके पास एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन है तो मैं ये बोल सकता हूं इसके पास लोन पेयर है, ठीक है, लोन पेयर इलेक्ट्रॉन है, है ना। और ये जुड़ा हुआ कितनों से है, देखो टोटल ये जुड़ा हुआ है चार से, तो मतलब आ रहा है पांच, पांच माइनस वन मतलब कि चार, मतलब sp3 हाइब्रिडाइज दिख रहा है मुझे, ठीक है। sp3 हाइब्रिडाइज मतलब कितने से जुड़ा है, देखो एक दो तीन चार, ठीक है, तो यहाँ पे तीन आएगा, मतलब टोटल सम आएगा चार, और फोर माइनस वन मतलब कि sp3 हाइब्रिडाइज दिख रहा है। अब ये गलती मत कर देना, ये गलती मत करना, ठीक है। यहां पर क्या देखा जाता है, आपको कॉन्जुगेशन के हिसाब से sp और sp2 निकालना है। कैसे, ध्यान से देखो, यहां पर क्या है, ये आपको दिख रहा है CH नेगेटिव सिंगल सिंगल और ये डबल। जैसे ही ये नेगेटिव है ना, ये कॉन्जुगेशन में चला जाएगा और ये इसके ऊपर नेगेटिव आ जाएगा। मतलब कि आपको ये कैसा दिखेगा, ये ऐसा दिखेगा C H double bond C H C H two और यहां पे सी एच टू, ऐसे ये देखने को मिलेगा, ठीक है। अगर मैं आपको एक नॉर्मल चेन से समझाऊं तब आपको ऐसे देखने को मिलेगा, मतलब कि दोनों में से समझ लो, साइक्लिक में से समझना है साइक्लिक में से समझ लो, सिंगल में से समझना है सिंगल में से समझ लो। देखो सी एच है, सिंगल बॉन्ड है, सिंगल बॉन्ड है, सी एच है, डबल बॉन्ड है और ये आपका सी एच टू है। ओके, समझ में आ गया। अब ये अगर मैं सिर्फ इसका निकालूंगा तो ऐसे तो sp3 आएगा, लेकिन डायरेक्ट इसका नहीं निकालते हैं, आपको हमेशा कॉन्जुगेशन से चलना है, क्योंकि नेगेटिव सिंगल डबल होगा, ये टोटल जो पाई इलेक्ट्रॉन है ये शेयर करते रहेगा, तो ये बन जाएगा C H double bond C H two और सिंगल बॉन्ड सी एच टू के ऊपर नेगेटिव चार्ज, ऐसे, ठीक है। अब निकालो जरा इस कार्बन का क्या आ रहा है, अब तो sp2 ही आएगा। क्यों आएगा sp2? एक दो तीन चार, मतलब क्या जाएगा sp2 hybridised, sp2 hybridised carbon, double bond जहां पर भी होता है sp2 हाइब्रिडाइजेशन आता है, ठीक है। एन जब रहता है तो sp3 हाइब्रिडाइज आता है, तो इस बात को ध्यान से याद रखो, ठीक है ना, समझ में आ गया। तो यहां पर आपको क्या देखने को मिल रहा है, क्योंकि नेगेटिव चार्ज जब भी कार्बोएनायन क्या हो, लोकलाइज ना हो, डीलोकलाइज इलेक्ट्रॉन हो, ठीक है, मतलब कि जो कार्बोएनायन का नेगेटिव चार्ज है वो अपना नेगेटिव चार्ज को इधर उधर करता रह रहा है, अगर कॉन्जुगेशन है तो वो sp2 हाइब्रिडाइज होगा। ये बात को हमेशा याद रखना। अगर एनायन, कार्बो एनायन जो है वो लोकलाइजेशन या फिर कॉन्जुगेशन नहीं कर पा रहा है तब उसका हाइब्रिडाइजेशन sp2 नहीं होगा। ये चीज अच्छे से याद रखना, ठीक है, समझ गए? तो इस बात को ध्यान से याद रखो। चलो, तो इससे हमें क्या पता चला कि ये वाला जो कार्बोएनायन है इसके ऊपर क्या है, sp2 हाइब्रिडाइज इलेक्ट्रॉन है, हाइब्रिडाइजेशन है। ओके, अब क्या ये आपका हकल रूल फॉलो कर रहा है? देखो कितने पाई हैं, देखो यहां पर है आपके पास 2 पाई इलेक्ट्रॉन। सर ये नेगेटिव वाला क्यों नहीं काउंट किया, ये भी तो पाई इलेक्ट्रॉन ही है ना। देखो जब भी आपका नेगेटिव चार्ज कॉन्जुगेशन में जाएगा, कॉन्जुगेशन में जा रहा होगा, या फिर आपका जो लोन पेयर है वो कॉन्जुगेशन में जा रहा होगा, तो उसका इलेक्ट्रॉन या फिर उसका जो पाई है वो अपन काउंट नहीं करेंगे, वो अपन काउंट नहीं करेंगे, ठीक है। तो बिल्कुल यहां पर क्या है, देखो आपके पास 2 पाई इलेक्ट्रॉन सिस्टम है, ठीक है। तो क्या ये हकल रूल फॉलो करेगा? बिल्कुल करेगा। तो ये हो जाएगा आपका एरोमेटिक कंपाउंड, ये भी हो जाएगा आपका एरोमेटिक कंपाउंड। ओके, समझ गए? चलो इसकी बात करते हैं। अब ये भी क्या है, देखो आपके पास 1 2 3 4 5 6 7, मतलब ये आपका हेप्टेन है। ओके, हेप्टेन है, लेकिन ये क्या है, देखो बीच में आपका क्या लगा हुआ है, सर्कल है और प्लस है, मतलब एरोमेटिक होगा और एक कार्बन के ऊपर प्लस होगा, मतलब कार्बोकैटायन होगा। तो चलो इसको बना लेते हैं, देखो कैसे बनेगा ये। अगर मैं इसमें ही कर रहा हूं, इसको हटा देता हूं, तो क्या बनेगा, देखो यहां पर डबल अल्टरनेट लगाना है, डबल सिंगल छोड़ दो फिर डबल, डबल सिंगल छोड़ दो फिर डबल, ठीक है, और इसके ऊपर आ जाएगा एक प्लस, इसका मतलब ये है। अब ये हमें पता करना है क्या ये एरोमेटिक है, क्या ये नॉन एरोमेटिक है या एंटी एरोमेटिक है, ठीक है। नॉन एरोमेटिक तो ये हमें कहीं से नहीं दिख रहा, क्यों? कॉन्जुगेशन दिख रहा है, देखो plus single double, double single double, double single double, double single plus, ठीक है। तो कॉन्जुगेशन है तो नॉन आपका नॉन एरोमेटिक तो हटा दो। दो चीज देखेंगे, एंटी एरोमेटिक और एरोमेटिक। पाई इलेक्ट्रॉन्स को काउंट कर लो जरा, ठीक है। ये वाला कार्बन क्या होगा, sp2 होगा, ये भी sp2 होगा, हाँ चलो ये sp2, सब sp2 ही है। ओके, क्यों? क्योंकि ये कार्बोकैटायन है तो sp2 होता है, मैंने आपको अभी बताया। आपका कॉन्जुगेशन दिख रहा है तो भी ठीक है, प्लेनर है, बिल्कुल प्लेनर है। अब यहां पर देखो हकल रूल फॉलो करेगा क्या, देव कितने इलेक्ट्रॉन है इसके पास, 1 2 3 4 5 6, 6 इलेक्ट्रॉन है, 6 इलेक्ट्रॉन्स हैं।
ठीक है, इसके पास क्या है देखो, ये है आपका टोटल सिक्स इलेक्ट्रॉन। तो अब बताओ four n plus two pi, ठीक है, four n plus two pi, तो क्या ये फॉलो कर रहा है या नहीं कर रहा है? थोड़ा सा दिमाग लगाओ और बताओ, जल्दी बोलो। ठीक है, four n plus two pi, छह इलेक्ट्रॉन, एक रिंग है, बिल्कुल एक रिंग है, तो फोर प्लस टू मतलब छह इलेक्ट्रॉन तो इसमें आ रहे हैं, छह इलेक्ट्रॉन तो इसमें आ रहे हैं, बढ़िया है। तो ये आपका क्या हो जाएगा, ये भी आपका एक कौन सा है, एरोमेटिक कंपाउंड है। ठीक है, क्लियर, बढ़िया ना एकदम। ठीक है, चलो अब इसकी बात करते हैं। अब इसमें देखो क्या ये एरोमेटिक है या नहीं है। यहां पर अगर मैं बात कर रहा हूं, इसको कैसे निकालेंगे अपन, ऑक्सीजन के ऊपर नेगेटिव चार्ज क्यों, बॉन्ड की शिफ्टिंग हो रही है, और यहां पर ये साइक्लोप्रोपेन के ऊपर पॉजिटिव चार्ज, तो ये तो सेम ही हो गया ना, ये तो सेम ही हो गया इसकी तरह पे, तो ये भी क्या हो जाएगा, एरोमेटिक हो जाएगा। इसकी बात करो भाई, ठीक है, इसमें देखो, इसमें क्या हो जाएगा सीन, ये क्या है sp2 कार्बोकैटायन, ये क्या है आपका sp2, ये सारे के सारे sp2 और ये भी sp2। साइक्लिक है, हाँ है, प्लेनर है, बिल्कुल है, कॉन्जुगेशन दिख रहा है प्लस सिंगल डबल, ठीक है। और आपको क्या दिख रहा है देखो, यहां पर आपके पाई इलेक्ट्रॉन्स कितने हैं टोटल, टू पाई इलेक्ट्रॉन्स हैं, टू पाई इलेक्ट्रॉन्स है, इसका मतलब ये क्या हो जाएगा, ये भी एक एरोमेटिक कंपाउंड है, एरोमेटिक कंपाउंड है। क्लियर है, समझ में आ गया सभी को? ओके, बढ़िया एकदम। चलो अब अपन थोड़ा और आगे चलते हैं। चलिए टू पाई इलेक्ट्रॉन सिस्टम में अपन ने ये सारी की सारी चीजें देखी, तो इसको मैंने, आ, मैंने पता नहीं स्किप कर दिया था, <laughs> ठीक है, तो इसको आप देख लेना एक बार। ये टोटल चीजें लिखी हुई है कि देखो ये क्या करेगा, four n plus two pi electron follow करेगा, if electron delocalise then compound aromatic होगा, अगर इलेक्ट्रॉन डीलोकलाइज नहीं होंगे तो कंपाउंड नॉन एरोमेटिक होगा। Compound will never be anti aromatic, कभी भी ये जो कंपाउंड है two n pi two pi electron वाला, वो कभी भी क्या नहीं होगा आपका, एंटी एरोमेटिक नहीं होगा, ठीक है। अब एक चीज को जरा करेक्ट कर लेना, पीछे वाला ये जो मैंने बोला नेगेटिव का कॉन्जुगेशन काउंट होगा, ठीक है, पाई इलेक्ट्रॉन में काउंट होगा, तो ये टोटल क्या आएगा आपके पास, एक दो चार, चार पाई इलेक्ट्रॉन्स आएंगे इसमें, ठीक है, फोर पाई इलेक्ट्रॉन्स आएंगे, मतलब ये जो कंपाउंड है आपका एंटी एरोमेटिक होगा, एंटी एरोमेटिक होगा, ठीक है। इसको थोड़ा सा करेक्ट कर लेना, मैं आपको आगे भी सिखाऊंगा, ये आपका फोर पाई इलेक्ट्रॉन्स में भी है, ठीक है। चलो अपन चलते हैं सीधे फोर पाई इलेक्ट्रॉन्स पे। यहाँ पे देखो अब इसमें क्या है, अब आपका जो सिस्टम है वो चार पाई इलेक्ट्रॉन वाला होगा, पहले टू पाई वाला था, अब चार पाई वाला होगा। चलो ध्यान से देखते हैं। यहां पर अगर इस कंपाउंड की मैं बात कर रहा हूं तो ये जो कंपाउंड है, अच्छा एक चीज और डायरेक्ट अपन कैसे समझेंगे, चार पाई इलेक्ट्रॉन है, ठीक है, डायरेक्ट चार पाई है, तो क्या आपका कोई भी कंपाउंड जो है वो एरोमेटिक इसमें से हो सकता है क्या, चार पाई में? नहीं होगा। क्यों? क्योंकि हकल रूल तो हमारा four n plus two pi वाला है, ठीक है, और ये ऑलरेडी क्या है आपका चार के मल्टीपल में है ना, जैसे कि four pi electron, four n pi electrons, ठीक है। तो मतलब फोर जब इंटू वन करोगे, फोर इंटू टू करोगे, तो ये जो ये वाले सिस्टम में आपका फोर के मल्टीपल में ही आएगा, मतलब ये किसमें आएगा आपके पास ज्यादातर एंटी एरोमेटिक में, एंटी एरोमेटिक में, ठीक है। तो स्टार्टिंग में ही मैंने आपको एक छोटी सी ट्रिक बता दी कि जहां पर भी चार पाई इलेक्ट्रॉन दिख रहा है, मतलब आधे से ज्यादा चांसेस ये हैं कि वो आपका एंटी एरोमेटिक में आएगा, ठीक है। चलो समझते हैं अब। यहां पर देखो, ये आपको एक कंपाउंड दिख रहा है, कितने पाई इलेक्ट्रॉन दिख रहे हैं इसके पास, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, चार ही दिख रहे हैं, ठीक है। तो चार पाई इलेक्ट्रॉन है इसके पास। Okay sir, sp2 hybridise ये है, ठीक है, डबल सिंगल डबल आपको दिख रहा है, ठीक है, डबल सिंगल डबल ये आपको देखने को मिल रहा है, कॉन्जुगेशन भी है, मतलब ये क्या होगा आपका पास, एंटी एरोमेटिक होगा, एंटी एरोमेटिक होगा। अब इसकी बात करते हैं जो अपन ने पीछे लिया, फिर ध्यान से सुन लो एक बार, ठीक है। ये नेगेटिव है, ठीक है, नेगेटिव मतलब कि इसके पास क्या है, ऑलरेडी पाई इलेक्ट्रॉन्स है, तो ये क्या करेगा, घूमते रहेगा, ठीक है। ध्यान से देखो, तो ये आपके पास नेगेटिव सिंगल डबल, तो यहां घूमेगा, ये यहां घूमेगा, ठीक है। तो मतलब दो, दो इधर है, दो इलेक्ट्रॉन्स इधर है, दो इलेक्ट्रॉन्स इधर, तो ये भी कितना होगा, फोर पाई इलेक्ट्रॉन्स। तो हकल रूल फॉलो करेगा नहीं करेगा, क्यों, हकल रूल में चार आ ही नहीं सकता, या तो दो आएगा, ठीक है, या तो आपका छह आएगा, तो ऐसी ऐसी चीजें आती रहेंगी, ठीक है, लेकिन कभी भी चार नहीं आएगा, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, ये क्या फॉलो कर रहा है आपका, anti aromatic, anti aromatic compound. Okay, aromatic क्यों नहीं है, हकल रूल फॉलो नहीं करता। इसकी बात करते हैं, ठीक है। तो ये पूरा का पूरा है भाई ऐसे, ठीक। इसको कैसे बनाएंगे, ध्यान से देखो, बड़ा मजा आएगा। यहां पे देखो कैसे करेंगे, गोला है, सर्कल है, मतलब क्या होगा, यहां पर पाई इलेक्ट्रॉन घूम रहे होंगे, ठीक है। तो घुमा दो जरा पाई इलेक्ट्रॉन को, तो ये मैंने बनाया आपका ये कंपाउंड, ठीक है। यहां पाई सिंगल, ये छोड़ दो, ये क्यों, क्यों छोड़ा, क्योंकि दो आपके पास प्लस चार्ज है, ठीक है, दो प्लस चार्ज है। अब इसमें निकालो ये क्या होगा, ध्यान से देखो, बड़ा मजा आएगा। ये देखो, ये भी क्या है आपका sp2 हाइब्रिडाइज्ड, क्योंकि ये कार्बोकैटायन है ये एक, तो ये भी sp2, तो ये वाला कार्बोकैटायन भी sp2 होगा। सारे के सारे जो कार्बन है, सारे एटम sp2 हाइब्रिडाइज हैं। ओके सर, प्लेनर है, हाँ है, साइक्लिक है, बिल्कुल है। क्या ये हकल रूल फॉलो करेगा? देखो यहां पर एक दो तीन चार, कार्बोकैटायन में पाई इलेक्ट्रॉन काउंट नहीं होता है ही नहीं, ठीक है। तो यहां पर क्या है, एक दो तीन चार, तो टोटल है चार पाई इलेक्ट्रॉन्स हैं। चार पाई इलेक्ट्रॉन मतलब डायरेक्टली हम पहुंच गए, ये क्या होगा, एंटी एरोमेटिक होगा, एंटी एरोमेटिक होगा। क्लियर है? चलो अब इसकी बात करते हैं। देखो फिर से क्या आ गया आपके पास, कार्बोकैटायन तो लगा दो sp2 हाइब्रिडाइज, डबल है और सिंगल है, मतलब बेंजीन जैसा सिस्टम है इसका भी, मतलब एक ही कार्बन है ना, एक ही हाइड्रोजन होगा इसके पास। तो ये सारे के सारे जो कार्बन है, ये वाला, ये वाला, ये वाला और ये वाला, मतलब पूरे ही हो गए, sp2 हाइब्रिडाइज है। ठीक है, क्लियर है? चलो देखो क्यों डबल सिंगल बना रहे हैं बॉन्ड, इसलिए है। चलो ठीक है, अब अपन आगे चलते हैं। तो सारी की सारी चीजें तो ये फॉलो कर रहा है। अब पाई इलेक्ट्रॉन्स बस गिन लेते हैं, तो कितने हैं पाई इलेक्ट्रॉन? चार पाई इलेक्ट्रॉन इसमें भी दिख रहे हैं, डायरेक्ट दिख रहे हैं। ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा आपके पास, ये भी आपका एंटी एरोमेटिक हो जाएगा। अब क्वेश्चन कैसे पूछता है, ऐसे नहीं पूछेगा कभी, मतलब पूछेगा ऐसे भी, लेकिन ज्यादातर कैसे पूछता है वो ऐसे पूछता है। ठीक है, तो आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है, जैसे पीछे भी अपन ने एक करा था, ठीक है, ऐसा था क्या, ऐसे पर्वत के ऊपर ऑक्सी ऐसे दिख रहा था, ठीक है, ऐसे क्वेश्चन पूछेगा तब हमेशा ही आपको याद रखना है कि जो डबल बॉन्ड है वो शिफ्ट हो जाएगा इलेक्ट्रोनेगेटिव के ऊपर, मतलब यहाँ नेगेटिव हो जाएगा और इसको आप, आपको देना है प्लस। उसके बाद आप इसमें देखोगे, इस रिंग को देखोगे, इसको तो हटा दो, अब इसकी बात नहीं करी जाएगी, ठीक है, सिर्फ किसकी बात करी जाएगी, इस रिंग की बात करी जाएगी। तो अब देखो क्या ये रिंग आपको एरोमेटिक दिख रही है, नहीं दिखेगी, क्यों? क्योंकि सर देखो ये जो रिंग है इसकी जैसी हो गई सेम, तो ये भी क्या है आपकी, बिल्कुल सही एंटी एरोमेटिक, एंटी एरोमेटिक। तो सारे के सारे यहाँ पर जो हैं वो एंटी एरोमेटिक हैं, ठीक है, मैं बार बार बोल रहा हूँ, पीछे वाला थोड़ा सा चेंज कर लेना, ओके, ठीक है। तो ये क्या है आपके पास, इसमें भी क्या है, फोर पाई इलेक्ट्रॉन्स हैं, फोर पाई इलेक्ट्रॉन्स मतलब कि एंटी एरोमेटिक, क्लियर है, ठीक है। तो इसकी बात क्या है, देखो ये रही आपकी बात, फोर पाई इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम जो है belongs to four n pi electron system, ठीक है, बिल्कुल, does not follow Huckel rule, follow नहीं करेगा हकल रूल, आपको मैंने पहले ही बता दिया। If electron is delocalized then compound is anti aromatic, if electrons does not delocalize then compound is never anti aromatic, ठीक है। If electron does not delocalize then compound is non aromatic, ठीक है, समझ में आ गया। अब अगर इलेक्ट्रॉन है वो डीलोकलाइज नहीं हो रहा है तो कंपाउंड क्या हो जाएगा, नॉन एरोमेटिक हो जाएगा, ठीक है। और अगर if compound does not delocalize then compound never be anti aromatic, ठीक है। तो ये वाला जो पॉइंट है वो यही है, नीचे वाला ही है, ठीक है, नॉन एरोमेटिक हो जाएगा। क्यों? क्योंकि एरोमेटिक होने के तो चांसेस ही बहुत कम है, ठीक है। If the electron is delocalize then compound is aromatic, ये आपको ज्यादातर चीजें वहीं पे देखने को मिलेगी, ठीक है, ज्यादा पॉइंट ऐसे ही है, ठीक है, समझ में आ गया। चलो अब अपन चलते हैं छह पाई इलेक्ट्रॉन सिस्टम पे। देखो छह पाई इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम, अब इसमें क्या है, देखो भाई जो आपके कंपाउंड में होंगे छह पाई इलेक्ट्रॉन होंगे, इसमें से आपको देखना है कौन सा एरोमेटिक है कौन सा एंटी एरोमेटिक होगा, ठीक है। देखो यहाँ पे एक कंपाउंड दिख रहा है आपको, ये क्या होता है, पायरिडीन। नाइट्रोजन अगर आपको दिख रहा है, ये हेटेरोसाइक्लिक रिंग है। हेटेरोसाइक्लिक क्यों है? क्योंकि यहाँ पर सारे के सारे जो एटम जिससे मिलके बनी है एक रिंग, वो सेम नहीं है। ये कार्बन है तो ये नाइट्रोजन है, ठीक है, सिर्फ इसीलिए इसको क्या कहते हैं, हेटेरोसाइक्लिक। ओके, चलो अपन इसको समझते हैं। अब क्या यहाँ पर सबसे पहले देखेंगे क्या ये साइक्लिक दिख रहा है? बिल्कुल दिख रहा है साइक्लिक। क्या ये प्लेनर है? बिल्कुल प्लेनर है। क्या यहाँ पर कॉन्जुगेशन है? अब समझना पड़ेगा। देखो double single double, double single double, double single double, तो यहाँ पर भी कॉन्जुगेशन है, सीपीसी तो हमारा हो गया, ठीक है। उसके बाद अब क्या देखोगे, क्या यहाँ पर सारे के सारे कार्बन sp2 हाइब्रिडाइज हैं या नहीं है, या फिर जितने की भी एटम है वो sp2 हाइब्रिडाइज है या नहीं। सिर्फ कार्बन का हाइब्रिडाइजेशन चेक नहीं करना, जितने भी एटम हैं सबका चेक करना है। क्लियर है? तो चलो अपन जरा समझते हैं। ये कार्बन देखो कितने बॉन्ड बना रहा है, तीन बॉन्ड बना रहा है, तो कितने सिग्मा है? तीन सिग्मा एक पाई। टोटल कितना है? तीन सिग्मा है ना। देखो यहाँ पर एक दो, और ये हाइड्रोजन में भी तो होगा, एक दो तीन सिग्मा, ठीक है। तो यहाँ पे मैं लिखूंगा ये क्या है आपका sp2 हाइब्रिडाइज है, बढ़िया एकदम। चलो देखो यहाँ पे क्या है, ये भी क्या है sp2 हाइब्रिडाइज है, ये वाला भी sp2 हाइब्रिडाइज है। अब इसकी बात करो नाइट्रोजन की, नाइट्रोजन के पास होते हैं लोन पेयर, कितने सिग्मा, कितने सिग्मा, कितने बॉन्ड बना रहा है देखो ये एक सिग्मा, एक सिग्मा, दो सिग्मा, ठीक है। तो यहाँ पर एक है आपके पास क्या है, लोन पेयर भी है। टोटल बॉन्ड कितने, तीन, और एक लोन पेयर भी है, तो ये क्या हो जाएगा, ये भी आपका है sp2 हाइब्रिडाइज, ये भी sp2 हाइब्रिडाइज और ये भी sp2 हाइब्रिडाइज्ड, दिख रहा है ना, ठीक है, क्लियर है। टोटल अपन निकालते कैसे हैं, देखो कैसे निकालते हैं, कितने चीजों से अटैच है, कितने चीजों से अटैच है। एक नाइट्रोजन यहां वाले कार्बन से अटैच है तो एक, ये वाला कार्बन तो एक, दो ये हो गए, ठीक है, और इसके पास एक लोन पेयर है तो टोटल तीन, ठीक है, क्योंकि लोन पेयर से भी वो अटैच हो सकता है लेकिन होगा नहीं, तीन, तो ये कितना हो जाएगा, थ्री माइनस वन करोगे कितना जाएगा, टू, मतलब sp2 हाइब्रिडाइज। बढ़िया, ऐसे यहाँ पे भी चेक किया, देखो ये वाला कार्बन कितने से अटैच है, एक दो, दो ये हो गए, और तीसरा nitrogen, three minus one two, मतलब sp2 हाइब्रिडाइज, वही ये करना, ठीक है, माइनस वन करते चलोगे, क्लियर। तो सारा का सारा आपको क्या दिख रहा है, कॉन्जुगेशन भी है, sp2 हाइब्रिडाइजेशन भी है, मतलब कि ये क्या हो जाएगा आपका एरोमेटिक हो जाएगा, ये जो कंपाउंड है आपका हो जाएगा एरोमेटिक कंपाउंड। इसकी बात करते हैं, अब ध्यान से देखना, बड़ा मजा आएगा। देखो यहां पर बात करेंगे सबसे पहले साइक्लिक है, प्लेनर है, कॉन्जुगेशन चेक करना है। अब कॉन्जुगेशन देखते हैं, चलो देखो डबल सिंगल कुछ भी नहीं, कुछ भी नहीं, सिंगल डबल, और यहां पर भी नाइट्रोजन। अब निकालो, कैसे निकालोगे सर, आप एक चीज बोल रहे हो नाइट्रोजन के ऊपर होते हैं लोन पेयर्स। अब यहां ध्यान से देखो, double single lone pair, lone pair single double, समझ गए। और ये वाले कार्बन नाइट्रोजन के पास भी होंगे लोन पेयर्स, होंगे ही होंगे, सिंपल सी बात है। चलो अब अपन निकालते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर कॉन्जुगेशन भी दिख गया, सारे के सारे का आपके एटम जो है क्या वो sp2 हाइब्रिडाइज है या नहीं है, तो इसके बारे में बात करते हैं। तो आ जाइए, देखो ये वाला जो नाइट्रोजन है यहाँ पर ये अपना लोन पेयर देगा इधर, तो यहाँ पर शिफ्टिंग होगी, ठीक है। ये वाला जो अपना लोन पेयर है ये देगा तो इसकी शिफ्टिंग होगी, ठीक है। और अच्छा एक चीज नहीं देखी अपन ने इसमें कि आपका हकल रूल फॉलो कर रहा है या नहीं कर रहा है। कितने इलेक्ट्रॉन है, एक दो तीन चार पांच छह, ठीक है, छह है, मतलब कि four n plus two pi follow कर रहा है, तो यस ये हकल रूल भी फॉलो कर रहा है, ठीक है। अब इसकी बात करते हैं डायरेक्ट। चलो यहां पर देखो क्या है, ये लोन पेयर देगा तो यहां पर क्या जाएगा, लोन पेयर सिंगल डबल, बिल्कुल कॉन्जुगेशन दिख रहा है। अब एटम की बात करते हैं, एटम क्या sp2 हाइब्रिडाइज है या नहीं है, कितने से अटैच है, एक दो तीन, तो ये तो आपका क्या दिख रहा है sp2 हाइब्रिडाइज। तीन किसको बोला मैंने, लोन पेयर को, ओके। चलो अब इसकी बात करो तो ये तो मेरे को डायरेक्ट दिख रहा है सर sp2 हाइब्रिडाइज होगा। इसकी बात करो देखो एक दो और ये तीन, तो ये भी sp2 हाइब्रिडाइज्ड है, ठीक है। ये सारे के सारे क्या हैं आपके sp2 हाइब्रिडाइज्ड है। क्लियर है, समझ में आ गया। अब ध्यान से देखना, ठीक है, अब ध्यान से देखो, आपको यहां पर क्या दिख रहा होगा कि टोटल इलेक्ट्रॉन कितने हैं, पाई इलेक्ट्रॉन चार हैं, ठीक है। मैं सब हटा के दिखा देता हूं, देखो कंफ्यूजन यहीं पर होगी, जो कंफ्यूज होगे वो सिर्फ इसमें होगा। अब देखो ध्यान से, पूरा हटा दिया मैंने, कि आपको यहां पर क्या दिख रहा होगा कि ये फॉलो कर रहा है चार पाई इलेक्ट्रॉन सिस्टम, है ना। तो आप इसको झट से जाके लिख दोगे एंटी एरोमेटिक, वहीं पर आपकी खेल खत्म हो जाएगी। क्यों खत्म हो जाएगी, मैंने क्या बोला था, लोन पेयर, ये वाला जो लोन पेयर है ये तो पार्टिसिपेट कर रहा है, ये वाला जो लोन पेयर है ये तो पार्टिसिपेट कर रहा है, लेकिन ये वाला जो लोन पेयर है नाइट्रोजन का ये पार्टिसिपेट नहीं करेगा, ठीक है, ये वाला पार्टिसिपेट नहीं करेगा। सर क्यों नहीं कर रहा है, जब कभी भी नाइट्रोजन आपका किसी डबल बॉन्ड से जुड़ा होगा तो ये पार्टिसिपेट नहीं करेगा। क्यों नहीं कर रहा है, क्योंकि अगर इसने पार्टिसिपेट करा तो ये वाला एटम की जो हाइब्रिडाइजेशन है वो sp हो जाएगी। sp अगर हो गई तो बॉन्ड टूटने के बहुत सारे चांसेस होते हैं, ये ध्यान रखना अच्छे से, ठीक है। और ये कैसा बन जाएगा, देखो ऐसा बन जाएगा, जैसे ही इसने बॉन्ड को शिफ्टिंग करा, बॉन्ड की शिफ्टिंग जैसे ही करी, यहां आ गया डबल और डबल आ गया, तो ये जो पूरा का पूरा कंपाउंड है ये अनस्टेबल हो जाएगा, समझ गए। इसलिए ये वाला जो आपका लोन पेयर है ये पार्टिसिपेट नहीं करता, ये जैसे का तैसा ही रहता है। अब गिनो कितने पाई इलेक्ट्रॉन है, एक दो तीन चार, और ये भी तो पार्टिसिपेट कर रहा है, तो छह हो गए। तो यहां पर टोटल है आपके पास छह pi electron, six pi electron. Six pi electron मतलब कि yes it is following Huckel rule, Huckel rule को फॉलो कर रहा है, मतलब ये क्या हो जाएगा आपका एरोमेटिक कंपाउंड, ये भी हो जाएगा आपके पास एरोमेटिक कंपाउंड।
ठीक है, इसकी बात करो, इसमें तो आपको डायरेक्ट दिख रहा है, क्या दिख रहा है देखो यहां पर दो, ये दो, ये दो, टोटल कितने हो गए दो प्लस दो प्लस दो, मतलब कि छह पाई इलेक्ट्रॉन। और सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन का मतलब ही है आपका हकल रूल तो फॉलो कर रहा होगा, प्लेनर आपका है, साइक्लिक आपका है, कॉन्जुगेशन आपको देखने को मिल रहा है, ठीक है। और अगर आपको कॉन्जुगेशन देखने को मिल रहा है इसका मतलब क्या है, ये एरोमेटिक है, ये हो जाएगा आपका एरोमेटिक कंपाउंड, एरोमेटिक कंपाउंड। इसकी बात करो, देखो lone pair single double, lone pair single double, conjugation दोनों साइड से है, और अगर दोनों साइड से है, ठीक है, प्लेनर तो ये आपका है, साइक्लिक भी है, प्लेनर भी है, ठीक है। आप कैसे निकालोगे, सीपीसी से निकालते हैं अपन, साइक्लिक, प्लेनर और फिर आपका कॉन्जुगेशन है या नहीं, ठीक है। चलो ठीक है, प्लेनर है, साइक्लिक है, कॉन्जुगेशन भी है। अब यहां पर हकल रूल फॉलो कर रहा है कि नहीं, दो इलेक्ट्रॉन, ठीक है, दो और दो टोटल हो गए छह पाई इलेक्ट्रॉन, मतलब हकल रूल फॉलो कर रहा है, तो yes this is also aromatic compound, aromatic compound, ठीक है। इसकी बात करो, देखो इसको मैं, अच्छा चलो इसको छोड़ो, अगर मैं इसके ऊपर डबल बॉन्ड ऑक्सीजन लगा दूं, अगर मैं क्या करूं इसके ऊपर ऐसा इसको हटाऊं, इसको मैं हटा दूं, और अब मैं आपसे पूछ रहा हूं कि चलो ये बताओ ये वाला जो कंपाउंड है क्या ये एरोमेटिक है एंटी एरोमेटिक है, तो कैसे करोगे सर, वही तो है, क्या करना है ना, यहां पर इलेक्ट्रॉन को ऐसे शिफ्ट करना है तो ये नेगेटिव हो जाएगा, फिर ये पॉजिटिव बन जाएगा, तो जो मैंने आपको अभी मिटाया वही बन गया, देखो ये पॉजिटिव बन गया और ये नेगेटिव हो गया, समझ गए। तो ऐसे करना है आपको, इसलिए मैंने बताया आपको, है ना, ठीक है। तो ये पॉजिटिव हो गया, हम सभी जानते हैं बहुत पहले से, मतलब अभी से कुछ मिनटों पहले से कि हर कार्बोकैटायन sp2 हाइब्रिडाइज होगा, बढ़िया, ये सब के सभी भी sp2 ही होंगे। देखो जहां पर भी कार्बन बेंजीन जैसा दिख जाए बना देना sp2, सारे के सारे sp2 हैं, साइक्लिक है, प्लेनर है, ठीक है। कितना इलेक्ट्रॉन है, दो चार छह, छह इलेक्ट्रॉन है, मतलब सिक्स पाई इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम है, मतलब कि ये क्या करेगा, हकल रूल फॉलो करेगा, हकल रूल फॉलो करेगा। अब क्या क्या याद रखना है, देखो ये याद रखना है शॉर्ट में, belongs to four n plus pi electron, मतलब हकल रूल वाला। इफ इलेक्ट्रॉन इज डीलोकलाइज, वही बात आ गई कि एरोमेटिक होगा, अगर डीलोकलाइज नहीं होगा तो आपका नॉन एरोमेटिक होगा। एंटी एरोमेटिक कहीं नहीं लिखा, एंटी एरोमेटिक लिखा है कि कहीं नहीं लिखा है, ठीक है। तो या आपका एरोमेटिक होगा या तो नॉन एरोमेटिक होगा। क्लियर है, समझ में आ गया। चलो अपन आगे चलते हैं। चलो एट पाई इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम, ठीक है, अब खुद दिमाग लगा लो, एट पाई मतलब कि फोर के मल्टीपल में है, मतलब क्या होगा, ज्यादातर आपके एंटी एरोमेटिक होंगे, ठीक है। चलो अपन इसकी बात कर लेते हैं। अब ये मुझे एक कंपाउंड दिख रहा है, कंपाउंड नंबर ए नाम दे देते हैं इसको। यहां पर मुझे तो साफ साफ दिख रहा है कि ये वाला जो कंपाउंड है ये क्या है, double single double double single double double single double, मतलब यहां पर कॉन्जुगेशन तो फॉलो कर रहा है, ठीक है, ओके। तो ध्यान से सुनना मैं क्या क्या बोल रहा हूं। ये साइक्लिक है, ठीक है, ये क्या है आपका साइक्लिक, तो ये आपका है, कॉन्जुगेशन भी आपका है, ठीक है, और यहां पर कितने हैं, एट पाई इलेक्ट्रॉन है, मतलब ये आपका क्या होना चाहिए, एंटी एरोमेटिक होना चाहिए, एंटी एरोमेटिक होना चाहिए। लेकिन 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 ध्यान से सुनना, दिख तो आपको ये ऐसा रहा है लेकिन आपको ये फंसा देगा अगर आपने एंटी एरोमेटिक लिख दिया, क्योंकि ये जो कंपाउंड है ये होता है आपका टब शेप का, टब शेप का होता है, ठीक है, ये ध्यान रखना इस बात को, ये टब शेप का होता है। इसीलिए ध्यान से सुनो मैंने क्या क्या बोला था, मैं क्या लिखता था हूं, सीपीसी लिखता हूं, मैंने सीसी लिखा है, पी कहां गया, क्योंकि ये प्लेनर नहीं होता, ये प्लेनर नहीं होता, और अगर किसी भी रूल को कोई फॉलो नहीं करता है तो वो किस में चला जाता है, नॉन एरोमेटिक में, ठीक है, ध्यान सुनना, ये क्या है आपका, ये है एक non aromatic compound, aromatic compound, ठीक है। आपको पता है तीन रूल तो सेम ही है, प्लेनर, साइक्लिक, sp2, ठीक है ना, लेकिन देखो अगर उसमें से भी एक फॉलो भी नहीं करा तो वो आपका नॉन एरोमेटिक में जाएगा, ठीक है। हकल्स रूल और फोर एन पाई तो अपन बाद में देखते हैं, ठीक है। तो चलो इसकी तो बात ही खत्म हो गई, ये आपका नॉन एरोमेटिक है, इसको बहुत ज्यादा अच्छे से ध्यान रखना, ठीक है, इससे क्वेश्चंस बना हुआ है। इसकी बात करते हैं, देखो यहां पर क्या है आपको, इसमें क्या दिख रहा है, प्लेनर भी है, साइक्लिक भी है, ठीक है, और आपका कॉन्जुगेशन देखते हैं क्या, देखो है कि नहीं, double single double double single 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 single, तो यहां पर कॉन्जुगेशन तो इसमें तो नहीं दिख रहा, double single single double single double double single single, तो कॉन्जुगेशन नहीं है, ठीक है। तो मतलब कॉन्जुगेशन नहीं मिला, नहीं मिला तो फिर से क्या हो जाएगा, ये non aromatic, non aromatic compound, ठीक है। चलिए तो बाकी तो आपका दिख तो आपको एट पाई सिस्टम ही रहा है ना, देखो एक दो तीन चार, फोर इंटू टू मतलब एट पाई इलेक्ट्रॉन्स, बढ़िया, ठीक है। इसमें भी तो आपको वही दिख रहा था, एक दो तीन चार, फोर इंटू टू मतलब एट पाई इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है। लेकिन दो तीन चीजों को याद रखना, ये टब शेप है, यहाँ पर कॉन्जुगेशन नहीं है, ठीक है ना। चलो इसकी बात करते हैं, इसको मिलाओ जरा, कार्बोएनायन दिख गया, ठीक है, कार्बोएनायन दिख गया, क्या ये प्लेनर है? हाँ जी प्लेनर है। क्या ये साइक्लिक है? साइक्लिक तो दिख ही रहा है, देखो बंद है पूरा। क्या यहां पर कॉन्जुगेशन है या नहीं है? Negative single double, double single double, double single double, पूरे में घूम जाएगा, कॉन्जुगेशन भी आपको दिख रहा है, तो चलिए बढ़िया एकदम कॉन्जुगेशन भी है। क्या यहां पर सारे के सारे जो आपके sp2 हाइब्रिडाइज हैं या नहीं एटम, चलो उसकी बात करते हैं। तो आ जाओ भाई, देखो ये है आपका कार्बोएनायन। नॉर्मली अगर देखा जाए तो कार्बोएनायन sp2 नहीं होता, लेकिन जब कभी भी कार्बोएनायन जो है वो कॉन्जुगेशन में पार्ट लेता है तो हम उसको हमेशा sp2 कंसीडर करते हैं, sp2 हाइब्रिडाइज कंसीडर करते हैं, मैंने आपको अभी बताया था, याद होगा कुछ चंद मिनटों पहले ही बताया था मैंने ये बात। तो कैसा दिख रहा था, देखो C H two single single C H double C H two ऐसा दिख रहा था। तो ये क्या करेगा, ऐसा शिफ्ट कर लेगा, C H two double C H single C H two minus, ठीक है। और हर डबल बॉन्ड की जो हाइब्रिडाइजेशन है वो sp2 होती है, इसके कारण जब भी कार्बन के ऊपर कॉन्जुगेशन होगा और होगा तो sp2 होगा, समझ गए। तो ये sp2 है, ये भी sp2 है, ये सारे के सारे तो sp2 ही हैं क्योंकि डबल बॉन्ड है, ठीक है। तो बिल्कुल चलो यहां पर आपके पास sp2 भी कंसिडर कर लिया। अब आगे कितने पाई इलेक्ट्रॉन है, क्योंकि ये इसमें जा रहा है, क्योंकि ये इसमें जा रहा है तो काउंट करेंगे तो दो चार छह आठ, तो एट पाई इलेक्ट्रॉन मतलब कि कहीं से भी हकल रूल फॉलो नहीं करेगा, four n pi electron follow कर रहा है, मतलब ये क्या हो जाएगा आपके पास, anti aromatic, anti aromatic. Clear है, समझ गए। अब अपने बाकी की चीजें क्या कहते हैं, ओवरव्यू क्या कहता है, ध्यान सुनो। Eight pi electron, eight pi electron belongs to four n pi rule, Huckel rule को बिलोंग नहीं करता। इफ इलेक्ट्रॉन इज डीलोकलाइज तो एंटी एरोमेटिक, ठीक है। If electron does not delocalise तो नॉन एरोमेटिक। एरोमेटिक की बात नहीं आ रही है, एंटी एरोमेटिक या नॉन एरोमेटिक की बस बात आ रही है। क्लियर है? चलो अब अपन आगे चलते हैं, थोड़ा और देखते हैं। देखो अब ten pi electronic system, ten pi electronic system मतलब कि क्या ये हकल रूल में आ सकता है? देखो four n plus two pi, n की वैल्यू टू रखोगे तो बिल्कुल आ जाएगा टेन, ठीक है। चलो देख लेते हैं। तो यहां पर अब आपके पास एक कंपाउंड दिख रहा है। ज्यादातर आपको एक चीज देखने को मिलेगी कि जो आपका टेन पाई इलेक्ट्रॉन है, यस वो एरोमेटिक होते हैं, ठीक है। एरोमेटिक वो हो सकते हैं, क्यों? क्योंकि ये फॉलो कर सकते हैं आपके हकल रूल। हकल रूल क्या कहता है आपका, four n plus two pi, four n plus two pi बोलता है, और एन की वैल्यू अगर मैं टू रख रहा हूं यहां पर, तो यहां पर क्या आ सकता है, देखो टेन पाई इलेक्ट्रॉन्स आ सकते हैं, ठीक है। तो ये तो फॉलो कर सकता है। लेकिन अगर आपको ऐसा कोई कंपाउंड दिख रहा है, ठीक है, ऐसा कोई कंपाउंड दिख रहा है, मतलब कि क्या है, देखो यहां पर आपको ये वाला जो हाइड्रोजन दिख रहा है और ये वाला जो हाइड्रोजन दिख रहा है, मैं आपको बना के दिखा देता हूं। देखो ऐसे दिखेगा, एक दो पर्वत बना दो, ऐसे ऐसे ऐसे, ठीक है, और नीचे भी बना दो ऐसे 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 ऐसे, ठीक है, और इनको जोड़ दो ऐसे, ठीक है। अब बनाना तो देखो यहाँ पर आपका double single double double single double double single फिर डबल डबल सिंगल और फिर डबल, तो ये कॉन्जुगेशन तो है, आपको दिख ही रहा है, मैंने बनाते से बता दिया, ठीक है। ये आपका क्या है सुनो, ये आपके कॉन्जुगेशन तो है, साइक्लिक भी है, क्या ये प्लेनर है या नहीं, इसके ऊपर बात करते हैं, ठीक है। sp2 तो आपको दिख रहे हैं सारे के सारे sp, लग-, लगभग सारे sp2 ही हैं। अब ध्यान से देखना, इसको मैं एरोमेटिक क्यों नहीं कह रहा हूं, अभी तक क्यों नहीं बोला। यहां पर ये जो आपको हाइड्रोजन दिख रहे हैं, ये वाले जो हाइड्रोजन है, ये वाला हाइड्रोजन और ये वाला हाइड्रोजन, मैं इसमें बता देता हूं। देखो यहां पर एक हाइड्रोजन होगा और यहां पर एक हाइड्रोजन होगा, ठीक है। अब ये हाइड्रोजन हाइड्रोजन काफी ज्यादा क्लोज है, ओके, काफी ज्यादा क्लोज है, सेम एटम है, तो इनके बीच में क्या होता है, रिपल्शन।
इसके बीच में होता है रिपल्शन। और ध्यान से सुनना, कभी भी जिस भी कंपाउंड में रिपल्शन होता है, मैंने आपको एसिडिटी ऑफ कार्बोक्सिलिक एसिड में बताया था, क्योंकि बगल में कार्बोक्सिलिक एसिड के कोई एक भारी ग्रुप आ जाता है, उसको वो रिपल करता है, तो क्या चेंज हो रहा था, प्लेन चेंज हो रहा था। तो क्योंकि यहां पर रिपल्शन काफी ज्यादा होता है, तो ये ना रिपल्शन के कारण यहां पर ये प्लेनर नहीं रह पाता, प्लेनर नहीं हो पाता। और अगर ये प्लेनर नहीं है तो ये किस में चला जाएगा, एंटी एरोमेटिक में नहीं जाएगा ना, वो नॉन एरोमेटिक में चला जाएगा। तो याद रखना ऐसे कंपाउंड नॉन एरोमेटिक होते हैं, ठीक है। अपन ने दो कहानियां देखी ऐसी, एक एट पाई इलेक्ट्रॉन में जिसमें क्या चला गया था, वो टब शेप हो गया था, प्लेनर नहीं रह पाया था, और दूसरा आपका ये वाला, इसमें रिपल्शन ज्यादा है तो प्लेन चेंज हो गया, प्लेन चेंज हो गया तो वो किस में चला जाएगा आपका नॉन एरोमेटिक में, एंटी एरोमेटिक में नहीं, नॉन एरोमेटिक में। क्लियर है, समझ में आ गया। अब एक ही भाई भी होते हैं नेफ्थलीन के, जिसको एजुलिन बोलते हैं। जो आपका एजुलिन होता है वो एरोमेटिक होता है। जैसे कि बता देता हूं, देखो ये आपका हो गया बेंजीन, ये हो गया बेंजीन। अगर मैं डायरेक्ट एक और ऐसी रिंग बना दूं छह की, ठीक है, तो ये नेफ्थलीन हो जाता है। लेकिन अगर इसको मैं इसका भाई बना रहा हूं, छोटा सा भाई, छोटा भाई मतलब कि ये इसमें कितने, पांच की रिंग होगी, पांच की रिंग होगी ऐसे, ये आपका एक दो, वन टू थ्री फोर और ये आपका पांच, ठीक है। कॉन्जुगेशन बनाओ, double single double double single और ये आपका इधर डबल डबल सिंगल और ये डबल, यहां पे आएगा डबल, ठीक है। तो ये क्या है आपका, ये जो इलेक्ट्रॉन, ये जो आपका बना, ये आपका बन जाएगा एजुलिन। देखो एक दो तीन और यहाँ पे एक हो जाएगा चार, ठीक है। तो ये आपका, अ, double single double double single double इधर, और ये डबल सिंगल डबल, बढ़िया, ठीक है। तो ये आपका क्या हो जाएगा, ये होता है आपका एजुलिन। और एजुलिन में कितने हैं, टेन पाई इलेक्ट्रॉन्स हैं। क्योंकि टेन पाई इलेक्ट्रॉन्स है तो मैं इसको क्या बोलूंगा, ये आपका एरोमेटिक होता है, क्योंकि साइक्लिक है, प्लेनर है, sp2 है, तो सारा का सारा क्या हो जाएगा, ये आपका, ये वाला जो कंपाउंड है आपका मस्त तरीके से हो जाने वाला है एरोमेटिक, ठीक है। एजुलिन बोलते हैं इसको, एजुलिन, एजुलिन नेफ्थलीन का ही भाई है, ठीक है। और आपका इसमें और भी चीजें देखी गई हैं, टेन पाई इलेक्ट्रॉन में एक साइक्लिक होता है, ठीक है, डिहाइड्रोजिनेशन वाला होता है और एक ब्रिजिंग वाला होता है, लेकिन आपको वो है नहीं, सिलेबस में नहीं है, इसलिए मैं आपको यहां पर नहीं बता रहा हूं, ठीक है। आपको सिर्फ इतना ध्यान रखना है, ऐसे नहीं सिंपल क्वेश्चन पूछेगा वो, फिर अपन आगे चलते हैं। देखो अब इसमें पहली चीज तो आगे नहीं चलते हैं, पहले ये देख लो, ठीक है। टेन पाई इलेक्ट्रॉन्स क्या है, belongs to four n plus two pi electron, बिल्कुल सही। इफ इलेक्ट्रॉन डीलोकलाइज होगा तो कंपाउंड एरोमेटिक होगा नेचर में, ठीक है। अगर डीलोकलाइज नहीं होगा तो नॉन एरोमेटिक हो जाएगा, ठीक है। और compound will never be anti aromatic, कभी भी एंटी एरोमेटिक नहीं होगा, समझ में आ गया क्यों क्यों नहीं हो रहा? क्योंकि उसके लिए तो फोर पाई इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम को फॉलो करना पड़ेगा, लेकिन ये four n plus two pi electron system को फॉलो करता है। क्लियर है? चलो अब अपन आगे चलते हैं। नेक्स्ट है आपका एक टॉपिक होता है एनुलिन्स, ठीक है। ये क्या होता है एनुलिन्स? एनुलिन्स क्या होता है? बहुत सिंपल सी चीज है, देखो मैं बताता हूं। अगर कोई भी क्या है, एक साइकिल है, ठीक है, कोई भी साइक्लिक है, कोई भी मैं लेके चल रहा हूं साइक्लिक स्ट्रक्चर, साइक्लिक स्ट्रक्चर, ठीक है, उसमें अगर रेगुलरली कंजुगेटेड कंजुगेशन है, रेगुलर कंजुगेशन है, मतलब कौन सा है, double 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 single double single double single, ये सब बॉन्ड है, ठीक है, तब वो किसमें आता है, एनुलिन्स में आता है। अब अगर ये जो एनुलिन्स हैं आपके, जो एनुलिन्स हैं, ठीक है, वहां पर हर जो है पूरा कंपाउंड जो है वो इवन है, अगर जितने भी कार्बन है वो इवन है, तो वो हो जाता है आपका फॉर्मूला हो जाता है C N H two H N, ठीक है, इस फॉर्मूला होता है, ठीक है। कोई भी एनुलिन, ठीक है, जिसमें जैसे ऐसा दिख रहा है आपको, देखो जैसे जी, क्या है, ब्यूटीन है, साइक्लोब्यूटेन, ठीक है, डाइन, यहां पे देखो क्या है, ये आपका डबल, ये आपका डबल, ये सिंगल, फिर डबल, फिर सिंगल, मतलब आपको क्या दिख रहा है, डबल सिंगल डबल सिंगल, आपको बिल्कुल अल्टरनेटिव में चलते ही जा रहा है, चलते ही जा रहा है। इसकी बात करो, double single double single double single double single, ठीक है, तो ये जो बॉन्ड है, कॉन्जुगेशन जो है वो क्या है, डबल सिंगल चलते ही जा रहा है, मतलब कोई भी ऐसा साइक्लिक स्ट्रक्चर जिसमें आपको double single double single bond दिखते ही जाते हैं उनको एनुलिन्स बोलते हैं। अगर वहां पे जो कार्बन है, नंबर ऑफ कार्बन इवन है, तो उसका फॉर्मूला क्या होता है एनुलिन्स का, C N H two N से आप निकाल सकते हो। अगर आपका जो एनुलिन्स है वो ऑड नंबर ऑफ कार्बन है, ऑड नंबर ऑफ कार्बन है उसके अंदर, तो आप उसको निकाल सकते हो C N H N plus one से, ठीक है। ये इसका जनरल फॉर्मूला होता है। वैसे इतना खास आपसे पूछा नहीं जाता है JEE में, लेकिन फिर भी थोड़ा सा ध्यान रखो। जैसे कि अगर कुछ और एग्जाम्पल अगर मैं देखूं, ये आपका एग्जाम्पल है, क्या है ये जो पिछला वाला एग्जाम हो गया, ठीक है, ये पिछला वाला एग्जाम्पल है। अब याद रखना एनुलिन्स को ज्यादातर अपन कहते हैं कि यहां पर कॉन्जुगेशन तो है, कॉन्जुगेशन तो है, पर विदाउट चार्ज होता है, विदाउट एनी चार्ज, ठीक है, कोई चार्ज उसके ऊपर नहीं होता, ज्यादातर ये बोला जाता है, ठीक है। बस इतना छोटा सा एक आप ख्याल रखो इसका कि ये ऐसी चीजें होती हैं, ठीक। एनुलिन से ये होता है, जैसे अपन ने पीछे बहुत सारे एग्जाम्पल देखे हुए हैं कि अगर मैं बात कर रहा हूं ये वाला, ये भी तो एक एनुलिन ही है ना, ठीक है, क्यों, double single double single double single double single double single, तो ये भी तो एक एनुलिन्स है, ठीक है। तो जहां पर भी आपको एकदम कंटिन्यूअस डबल सिंगल दिख रहे हैं वो सब एनुलिन्स में आता है, ठीक है। चलो और कुछ एग्जाम्पल देखते हैं पीछे है क्या। चलो इसकी बात करो, double single double single double single double single, तो ये भी एनुलिन्स हो गया, ठीक है। इसमें इसमें है क्या, देखो double single double single double, यहां पर कोई बॉन्ड नहीं है, इसको मत गिनना, बॉन्ड होना चाहिए, ठीक है। तो वो तब आ किसमें आता है आपका, एनुलिन्स में आता है। क्लियर है। चलो इससे ज्यादा क्वेश्चन नहीं पूछता है तो इसको अपन थोड़ा आगे चलते हैं। अब अपन एक एग्जाम्पल है, ऐसे Problem पूछे जाते हैं, ऐसे क्वेश्चंस पूछता है, ठीक है। तो अब इनको अगर सॉल्व करना सीख गए तो, तो फिर बहुत बढ़िया बात है। चलो अब इसको सॉल्व करते हैं, ठीक है। मैच द फॉलोइंग है, ठीक है। आप एक को दो तीन चीजों से मैच कर सकते हो जैसा कि आपका बैठ रहा होगा। चलो अपन सॉल्व करते हैं। यहां पर ये कंपाउंड दिख रहा है, इसमें ऑप्शन है aromatic, non aromatic, anti aromatic और हेटेरोसाइक्लिक। अब हेटेरोसाइक्लिक क्या होता है ये भी बता देता हूं। यहां पर कोई भी ऐसी रिंग, जैसे कि इसकी बात करो अभी, ठीक है, कोई भी ऐसी रिंग, मैं आपसे पूछ रहा हूं आपको इस रिंग के अंदर, अभी मुझे पता है बॉन्ड नहीं है, इस रिंग के अंदर कार्बन और हाइड्रोजन के अलावा कोई और एटम दिख रहा है, मतलब कि ये जो रिंग है कोई दूसरे एटम से मिलकर बनी है कार्बन के अलावा नहीं बनी है, तो इसको मैं क्या बोलूंगा, होमोसाइक्लिक, होमोसाइक्लिक रिंग, ठीक है, समझ गए। वहीं पर मैं एग्जांपल ले लूं ऐसा, मैंने ये ले लिया नाइट्रोजन सिंगल, ये नाइट्रोजन, ठीक है, मैंने ऐसे बॉन्ड बनाया हुआ है। अब मैं आपसे पूछ रहा हूं, आपको नाइट्रोजन जो है एक डिफरेंट एटम है, ठीक है, कार्बन से अलग है और इसके अंदर कार्बन भी है और हाइड्रोजन भी है, मतलब बहुत अलग-अलग टाइप के इसमें एटम प्रेजेंट है, तो इसको मैं क्या बोलूंगा, देखो हेटेरोसाइक्लिक, हेटेरोसाइक्लिक रिंग, ठीक है, समझ में आ गया। मतलब कार्बन के अलावा कोई दूसरा अगर प्रेजेंट है तो मैं उसको हेटेरोसाइक्लिक बोलूंगा, अभी के लिए इतना मान के चलो। चलो अपन समझते हैं आगे। देखो ये जो रिंग है नाइट्रोजन और ऑक्सीजन से मिलके बनी हुई है, यहाँ पर कार्बन भी होगा हाइड्रोजन भी होगा, तो हेटेरोसाइक्लिक तो ये है, मतलब ऑप्शन नंबर फोर तो इसमें होगा ही होगा। अब आगे चलते हैं कि एरोमेटिक है, नॉन एरोमेटिक है या आपका एंटी एरोमेटिक है। चलिए जरा ध्यान दीजिए, मैंने आपको बताया था नाइट्रोजन डबल बॉन्डेड है तो ये लोन पेयर नहीं देगा, ठीक है। तो सबसे पहले तो ये प्लेनर है, साइक्लिक है, कॉन्जुगेशन है या नहीं उसको चेक कर रहे हैं। देखो डबल सिंगल लोन पेयर, देख गया, डबल सिंगल लोन पेयर है ना, और यहाँ पे क्या है लोन पेयर सिंगल डबल, तो मतलब यहाँ पर कॉन्जुगेशन तो बहुत अच्छे से दिख रहा है। एक बार मैं इसको बड़ा करके दिखा देता हूं, ध्यान से देखो, ये नाइट्रोजन हो गया, ठीक है, ये जुड़ा हुआ है डबल बॉन्ड से, ठीक है, फिर ये ऐसा गया है, यहां पर भी डबल बॉन्ड है और ये ऑक्सीजन इसको लेके रखा है ऐसा, यही स्ट्रक्चर है देखो यहाँ पे, है ना। अब ध्यान से देखना, यहां पर क्या है, ये वाला जो कार्बन ऐसा, इसके पास दो लोन पेयर हैं, कॉन्जुगेशन है या नहीं, देखो नाइट्रोजन अपना लोन पेयर नहीं देगा, क्यों नहीं देगा सर, डबल बॉन्डेड है, बहुत बढ़िया, लोन पेयर नहीं देगा, ठीक है, तो इसको जाने दो। अब इसकी बात करते हैं अपना ऑक्सीजन की, ऑक्सीजन अपना लोन पेयर देगा, यहां पर बॉन्ड की शिफ्टिंग होगी, तो मतलब कॉन्जुगेशन तो है। अब क्या हर एटम sp2 हाइब्रिडाइज है या नहीं है, उसके ऊपर ध्यान दे दो। देखो ये जो नाइट्रोजन है, ठीक है, इसके ने कितने बॉन्ड बनाए हैं, दो सिग्मा बॉन्ड बनाया है ये, ठीक है। देखो ये वाला जो नाइट्रोजन है ये दो सिग्मा बनाया हुआ है और एक इसके पास लोन पेयर है, एक क्या है इसके पास, लोन पेयर है, सम आ गया तीन, तो तीन माइनस वन मतलब टू, sp2 हाइब्रिडाइज है, बहुत बढ़िया। अब इस कार्बन, इस ऑक्सीजन की बात करो, ऑक्सीजन के पास कितने बॉन्ड हैं, देखो ये <clears throat> आपका बना रहा है दो सिग्मा बॉन्ड, दिख रहा है ना दो सिग्मा, इधर देखो भाई यहाँ पे ये एक सिग्मा, ये एक सिग्मा, जब कभी भी सिंगल बॉन्ड रहेगा सिग्मा बॉन्ड रहेगा, ठीक है। और ये अपना एक लोन पेयर कहां दे दे रहा है, यहां पर दे दे रहा है, ठीक है। तो इसके पास कितना लोन पेयर बच गया, ऑक्सीजन के पास दो लोन पेयर होते हैं, एक कॉन्जुगेशन में चला गया तो उसको हम काउंट ही नहीं करेंगे। कितने बच गए, एक लोन पेयर, तो वन लोन पेयर। सम कितना आ गया भाई, हमारे पास सम आ गया तीन, मतलब कौन सा हाइब्रिडाइजेशन, sp2 हाइब्रिडाइजेशन, बहुत इजी, ऐसे ही निकालना है, ठीक है। ये कार्बन डबल बॉन्डेड है, छोड़ दो, ये वाला कार्बन डबल बॉन्डेड है, छोड़ दो, ये वाला कार्बन डबल बॉन्डेड है, छोड़ दो, छोड़ दो मतलब sp2 ही होगा। डबल बॉन्ड जहां दिख गया कार्बन में sp2 हाइब्रिडाइजेशन, बढ़िया, ठीक है। तो क्या क्या फॉलो कर रहा है, साइक्लिक है, प्लेनर है, कॉन्जुगेशन है, और क्या है, sp2 हाइब्रिडाइजेशन सब एटम की है। अब क्या बच गया, कुछ नहीं बचा, सिर्फ एक चीज बची, क्या ये हकल रूल फॉलो कर रहा है या नहीं कर रहा है। कितने पाई इलेक्ट्रॉन दिख रहे हैं, एक दो तीन चार, और एक लोन पेयर कॉन्जुगेशन में जा रहा है, तो कितने हो गए टोटल, छह हो गए। तो सिक्स पाई इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम है, कॉन्जुगेशन भी है, तो क्या होगा, एरोमेटिक होगा। बहुत बढ़िया, तो एक ऑप्शन क्या आएगा, ए मेरा एरोमेटिक है और मेरा ये कौन सा है, हेटेरोसाइक्लिक भी है, हेटेरोसाइक्लिक भी है। इसकी बात करते हैं, ठीक है, इसकी बात करते हैं। देखो ये कैसा दिख रहा है, तो इसको मैं मिटा रहा हूं, चलो देखो मिटा दिया मैंने। अभी इसकी बात करो, ध्यान से देखना, यहां पर ये कैसा दिख रहा है, देखो एक दो तीन चार पांच छह, हेटेरोसाइक्लिक तो अलग ही दिख रहा है, एकदम अलग दिख रहा है। क्यों, नाइट्रोजन नाइट्रोजन, रिंग में नाइट्रोजन नाइट्रोजन है। तो इधर देखो मैं बना देता हूं, देखो यहां पर ये मेरा नाइट्रोजन यहां से जुड़ा हुआ है NH2, NH2, ठीक है, ये डबल बॉन्डेड है, ये नाइट्रोजन, ठीक है। फिर यहां से एक कार्बन से जुड़ा हुआ है ऑक्सीजन, ओके, ठीक है, ये नाइट्रोजन है, ये इसके पास लोन पेयर भी है, ठीक है, और ये कार्बन हो गया, और ये आपका पूरा एक और जुड़ा हुआ है ऐसे, ठीक है। तो इसको थोड़ा अच्छे से बना देते हैं भाई, ठीक है। तो इसको मैंने डायरेक्ट ऐसे जोड़ दिया, क्लियर है, ठीक है। तो ये आपका स्ट्रक्चर बन गया, यहां डबल बॉन्ड लगा लो सर, चलो बढ़िया, ठीक है, यही स्ट्रक्चर है। अब अपन को निकालना है, सबसे पहले क्या दिख रहा है, हेटेरोसाइक्लिक दिख रहा है, तो आपका बी भी क्या होगा, बी मेरा हेटेरोसाइक्लिक तो है ही है, हेट्रोसाइक्लिक तो है। अब देखना है एरोमेटिक है, नॉन एरोमेटिक है या फिर एंटी एरोमेटिक है। ओके चलो देखते हैं। यहां पर जो नाइट्रोजन है ये डबल बॉन्डेड है, sp2 तो ये दिखाएगा, दिख ही रहा है, क्यों, दो सिग्मा है, एक लोन पेयर है, लोन पेयर कहीं नहीं जाएगा, ठीक है, तो sp2। अब ये वाले कार्बन क्या है, देखो डबल बॉन्डेड है, sp2, ठीक है। क्या कॉन्जुगेशन है या नहीं है, देखो यहाँ पे लोन पेयर जो है, अब ये वाला जो नाइट्रोजन आपको दिख रहा है यहां पे ये लोन पेयर देगा, क्यों, सिंगल बॉन्डेड है ये, है ना, डबल बॉन्डेड नहीं है, तो ये लोन पेयर देगा। तो यहां पर क्या होगा, लोन पेयर सिंगल डबल, तो यहां पे सिंगल डबल डबल, तो यहां पर कॉन्जुगेशन भी दिख रहा है मुझे, बहुत बढ़िया, ठीक है। नाइट्रोजन कौन सा हाइब्रिडाइज है, कौन सा हाइब्रिडाइज है, देखो अब ध्यान से देखना, देखो नाइट्रोजन की बहुत कहानियां हैं यहां पर। देखो नाइट्रोजन जो है ये single bond single bond single bond, मतलब तीन सिग्मा बॉन्ड हैं। और अब कई लोग जो गलती करते हैं वो लिखते हैं तीन sigma bond plus one lone pair, तो सर सम आ रहा है चार, मतलब ये होगा sp3 हाइब्रिडाइज। तो बच्चों गलती कर दोगे, बहुत बड़ी गलती कर दोगे। क्यों? क्योंकि यहां पर अपन ने अभी बोला इसका लोन पेयर तो कॉन्जुगेशन में जाएगा, और कॉन्जुगेशन में जाएगा तो इसका लोन पेयर काउंट नहीं होगा, काउंट नहीं होगा तो सम आएगा आपका तीन, और ये हो जाएगा फिर sp2 हाइब्रिडाइज। समझ गए? ठीक है, ध्यान से सुन लो अच्छे से, ठीक है। देखो क्या क्या हो रहा है। सबसे पहली बात तो अगर नाइट्रोजन डबल बॉन्डेड है, ठीक है, तो वो अपना लोन पेयर नहीं देगा, तब सिर्फ आप उसका लोन पेयर काउंट करोगे हाइब्रिडाइजेशन में, पहली चीज। दूसरी चीज, अगर नाइट्रोजन जो है सिंगल बॉन्डेड है तो उसका लोन पेयर कॉन्जुगेशन में जाएगा, ठीक है, और अगर उसका लोन पेयर चला गया और जब आप उसका हाइब्रिडाइजेशन देख रहे हो तो सिर्फ सिग्मा बॉन्ड को काउंट करना, उसके लोन पेयर को काउंट मत करना, क्योंकि वो उसके पास है ही नहीं, वो तो घूम रहा है। समझ में आ गया? तो ये कहानी हो गई, तो ये आपका sp2 हो गया। अब कार्बन डबल बॉन्डेड है छोड़ दो, यहां डबल बॉन्डेड है छोड़ दो, ठीक है, ये वाला डबल बॉन्डेड है छोड़ दो, मतलब sp2 ही होगा। चलो, तो मतलब साइक्लिक है, प्लेनर है, कॉन्जुगेशन है, sp2 है, क्या हकल रूल फॉलो कर रहा है? एक डबल, दो डबल, चार, और ये लोन पेयर दिया छह। बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। तो ये कितना हो गया आपका, ये भी एरोमेटिक हो गया, तो बी भी मेरा एरोमेटिक है, बी भी मेरा एरोमेटिक है, ठीक है। देखो अगर आपको प्रैक्टिस हो जाएगी ना, इतना टाइम देने की जरूरत नहीं पड़ेगी, वो मैं एक्सप्लेन कर रहा हूं तो आपको लग रहा होगा क्वेश्चन बड़ा है, है ना। अब इसकी बात करते हैं आपका थर्ड वाला। थर्ड वाला देखो क्या है, ये है आपका एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, आठ, एट, एट मतलब कि ये कहीं ना कहीं तो किसमें आएगा, आपके एंटी एरोमेटिक में आएगा, ठीक है, कहीं ना कहीं तो एंटी एरोमेटिक में आएगा। क्यों? क्योंकि हकल रूल में एट आता ही नहीं है। चलो देख लेते हैं एक बार, यहां पर सर sp2 हाइब्रिडाइजेशन है क्या, ध्यान से देखते हैं, आ जाओ।
ये कार्बन sp2, ये कार्बन sp2, ये कार्बन sp2, ये वाला कार्बन भी sp2, ये ब्रिज वाला कार्बन भी sp2, ये भी sp2, ये भी sp2, ये भी sp2, ये भी sp2, तो सब तो sp2 ही है। कॉन्जुगेशन है क्या? Double single double, double single double, double single double. अब ध्यान से देख लो यहाँ पे क्या है, डबल सिंगल डबल, ठीक है, double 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 single double, तो यहाँ पर भी कॉन्जुगेशन है, ठीक है। कितने पाई इलेक्ट्रॉन है? एक दो तीन चार, चार है। अब अगर कई लोग ये सोचेंगे कि ये ऑक्सीजन जो क्या करेगा, अपने ऊपर ले लेगा सिंगल, ठीक है, तो सिंगल के बाद ये कॉन्जुगेशन नहीं कर पाएगा, ठीक है, यहाँ पर प्लस आएगा, ऐसे प्लस आएगा, है ना, ठीक है। तो अब क्या होगा, ये इधर शिफ्ट होगा, ऐसा शिफ्ट होता है वो, है ना, प्लस साइन के साइड होता है शिफ्ट, ठीक है। चलो तो ये क्या इसमें आ रहा है, देखो एक दो तीन चार पांच छह सात आठ है, आठ पाई मतलब ये किसके अंदर आ रहा है, फोर पाई इलेक्ट्रॉन सिस्टम के अंदर आ रहा है, मतलब हकल रूल नहीं है ये। ये वाला जो डी वाला हो जाएगा आपका, ये क्या होगा, एंटी एरोमेटिक, एंटी एरोमेटिक। एक चीज छूट गई अपनी, सी छूट गया, ठीक है, अभी बताता हूं। एंटी एरोमेटिक होगा ये, और ये आपका कहीं से भी हेटेरोसाइक्लिक नहीं दिख रहा है। हेटेरोसाइक्लिक है क्या? रिंग की बात करो, ये मत बोलना सर ऑक्सीजन है तो हेटेरोसाइक्लिक हो जाएगा, नहीं, वो तो रिंग के बाहर है ना। रिंग क्या आपकी किस, किसी अलग एटम से बनी है? नहीं बनी है, तो हेटेरोसाइक्लिक नहीं होगा, ठीक है। तो ये आपका सिर्फ हो जाएगा एंटी एरोमेटिक। चलो अपना ये छूट गया, इसकी बात करते हैं, सी वाला छूट गया था, चलो देख लेते हैं। Nitrogen bromine nitrogen boron, bromine कह रहा हूं, <laughs> nitrogen boron nitrogen boron nitrogen boron, ठीक है। क्या दिख रहा है? Double single double double single double double single double, दिख रहा है, कॉन्जुगेशन है, बहुत बढ़िया कॉन्जुगेशन है। अब सर इसको लिखते कैसे ये भी सिखा दो, चलो दिखा देता हूं। देखो नाइट्रोजन यहां पे बना रहा हूं, ठीक है, मैं तो इसको अलग पेन से कर देता हूं। देखो ये क्या है, नाइट्रोजन, ठीक है, यहां पर बोरॉन है और ये सिंगल बॉन्ड नाइट्रोजन है यहां पे, फिर बोरॉन है, फिर यहां पे बोरॉन है और इनके बीच में एक नाइट्रोजन होगा जरूर, ये देखो ये नाइट्रोजन है, ठीक है। तो कितना है, एक दो तीन चार पांच छह है टोटल। अब ये जो नाइट्रोजन है इसके साइड क्या कर रहा है, ये जो नाइट्रोजन है ये इसके साइड क्या कर रहा है, इलेक्ट्रॉन दे रहा है, मतलब इसके ऊपर प्लस आएगा, इसके ऊपर नेगेटिव आएगा, हर सब हर में सेम है, ये प्लस ये नेगेटिव, ये प्लस ये नेगेटिव, ऐसा, ठीक है। अब देखो यहां पर, तो यहां पे मुझे डायरेक्ट दिख रहा है double single double single double, ऐसा नाइट्रोजन। अच्छा ये बताओ, मतलब जो आपका बॉन्ड है ये नाइट्रोजन एरो ऐसा दिखा रहा है ब्रोमीन की तरफ, इसका मतलब क्या है?
बोलो बोलो। पहली चीज, दो तीन चीजें आपके दिमाग में आनी चाहिए। नाइट्रोजन के ऊपर प्लस क्यों आया पहला, और ये जो बॉन्ड है ये एरो जो है वो बी के साइड क्यों जा रहा है दूसरा, तो बताओ। चलो मैं बताता हूं। अगर नाइट्रोजन अपना ये, ये क्या है, वैकेंट होता है ना इसका ऑर्बिटल, तो ये तो खाली पड़ा हुआ है, ठीक है, इसके पास कमी ही होती है पहली बात तो, है ना, इलेक्ट्रॉन की कमी होती है। चलो तो ये क्या करता है ना, लोन पेयर दे देता है अपना, ये लोन पेयर अपना इसके साइड दे देता है, इसलिए इसके ऊपर प्लस आता है क्योंकि ये अपनी चीज दे रहा है, ठीक है, और इसके ऊपर नेगेटिव आता है, ठीक है, और लोन पेयर देता है, कोऑर्डिनेशन बॉन्ड बनता है, कोऑर्डिनेशन बॉन्ड एरो साइड से बनाते हैं अपन, दिखाते हैं। एरो साइड मतलब कि जिसको दे रहा हूं टेल वहां पे होती जो दे रहा है, ठीक है। चलो तो ये plus negative plus negative plus negative ऐसे घूमता है। चलो अपन आगे समझते हैं, ठीक है। पहला चीज, क्या ये प्लेनर है? प्लेनर है। साइक्लिक है, दिख रहा है। कॉन्जुगेशन है, अभी देखा डबल सिंगल डबल सिंगल है। क्या सारे के सारे एटम यहां पर sp2 हाइब्रिडाइज हैं? देखो खेल यहां पर नहीं समझ पाते हैं लोग, ध्यान से समझना। नाइट्रोजन की बात करिए जरा, इधर आइए, लोन पेयर तो इनने दे दिया है, कितने बॉन्ड बना रहे हैं, एक दो तीन, और लोन पेयर इनने दे दिया, ठीक है ना, एक दो तो आपको दिख ही रहा है, दो सिग्मा आपको दिख रहे हैं और एक लोन पेयर भी दे दिया उसने, ठीक है। तो वो क्या हो जाएगा आपका टोटल sp2 हाइब्रिडाइज, तो ये वाला sp2 है। ये बोरॉन, ध्यान से सुनना है ना, कार्बन के ऊपर नेगेटिव होना अलग बात है। देखो ये बोरॉन जो है नेगेटिव है, ठीक है, इसीलिए ये भी क्या होगा, sp2 हाइब्रिडाइज होगा, ये भी sp2 होगा, सब तो सेम ही है, ठीक है। तो ये आपको ऐसा देखने को मिलेगा, बढ़िया है ना एकदम, ठीक है। अब लोग बोलेंगे सर ये जो नाइट्रोजन है ये क्यों है sp2? अरे इस स्ट्रक्चर को ना, इस स्ट्रक्चर को देखो ना एक बार, देखो नाइट्रोजन एक दो तीन सिग्मा है ना इसके पास, तीन सिग्मा, तीन सिग्मा और एक भी लोन पेयर नहीं है, तो सम आ गया तीन, मतलब sp2 हाइब्रिडाइज्ड। लोन पेयर तो दे दिया ना, ठीक है ना, लोन पेयर तो दे दिया ना, इसमें दो सिग्मा दिख रहे हैं तो आप सही बोल सकते हो, फिर आपको sp दिखेगा, यहाँ पर sp2 दिखेगा। क्यों? हाइड्रोजन को कौन गिनेगा, हाइड्रोजन को भी तो कंप्लीट करना है ना, वरना इसके ऊपर प्लस चार्ज आता ही क्यों, नाइट्रोजन तो तीन बॉन्ड बना ही सकता है इजीली, लोन पेयर क्यों देता, ठीक है। तो यहाँ पर एक हाइड्रोजन लगा लोगे तो समझ जाओगे, मैंने लगा के नहीं देखा है, ठीक है। चलो तो सब sp2 है, ये भी सेम है, ये भी सेम है, सेम बोरॉन का है, देखो एक दो तीन sp2 हाइब्रिडाइजेशन, बढ़िया है, ठीक है। तो यहां पर ये जो सी वाला है, सी भी आपका कौन सा है, सी मेरा एरोमेटिक है। क्या ये हेटेरोसाइक्लिक है? जल्दी बोल दो यार, बिल्कुल हेटेरोसाइक्लिक है, Hetero C Y L I C cyclic, heterocyclic compound है, बढ़िया। अगर इसको नाम जानना चाहो तो इसको कभी-कभी बोल देते हैं इनऑर्गेनिक बेंजीन, इनऑर्गेनिक बेंजीन इसका नाम होता है, ठीक है, बढ़िया। चलो इसकी बात करो, ये कर लोगे ई वाला, छोड़ दूं, चलो मैं समझा के छोड़ दूंगा, ठीक है। देखो कितने पाई, कितने, कितने, कितने पाई इलेक्ट्रॉन है, क्या sp2 है कि नहीं? देखो ये वाला sp2, ये sp2, ये sp2। और नाइट्रोजन की बात करो, दो सिग्मा एक लोन पेयर, तीन सम आ रहा है, मतलब sp2, बढ़िया, sp2 तो हो गया। प्लेनर है, साइक्लिक है, सब कुछ है। बताओ इसका क्या होगा आंसर?
बोलो, इसका तो बता सकते हो ना, ठीक है। तो ई वाला आपके नाम पे होमवर्क, ओके, ठीक है। <laughs> देखो बहुत इजी है, मैं आपको हिंट देता हूं। ये तो क्या दिख रहा है, <laughs> चार पाई इलेक्ट्रॉन दिख रहे हैं, लगा लो अपने हिसाब से आंसर, ठीक है, बढ़िया। चलो तो ये वाला अपना ऐसे क्वेश्चंस पूछता है वो, है ना, तो इसको अच्छे से करके जाना। चलो अपन अगला चलते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। Which of the following compound gives PPT with AgNO3? With AgNO3, ऐसा क्वेश्चन बहुत कॉमन है ना, तो ऐसे पूछता है। चलो अब सबसे पहले तो समझ लो कि यहां पर सीन क्या होगा। यहां पर आप देख रहे हो कि यहां से कार्बन से सिंगल बॉन्ड भी आ रहा है, कार्बन से सिंगल बॉन्ड भी आ रहा है और कार्बन से सिंगल बॉन्ड भी आ रहा है। तो अगर मैं इन पूरी रिंग को आर कंसीडर कर रहा हूं, ठीक है, तो ये हो जाएगा मेरा रिंग को मैंने आर कंसीडर करा और इनसे जुड़ा हुआ है कोई भी एक हेलोजन, ठीक है। तो ये मेरी एक रिंग है, साइक्लिक रिंग लिख लो जिसको चाहो तो, साइक्लिक रिंग, और एक्स मेरा है हेलोजन, ठीक है। अब थोड़ा सा दिमाग लगाइएगा कृपया करके। अब जब मैं इसकी रिएक्शन कराऊंगा AgNO3 के साथ, तो सबको पता है प्रेसिपिटेशन तो होगा ही होगा। कैसे होगा प्रेसिपिटेशन, थोड़ा ध्यान लगाओ, दिमाग लगाओ। यहां से बॉन्ड टूटेगा, बॉन्ड टूटेगा तो यहां पर बन जाएगा कार्बोकैटायन, मतलब आर के ऊपर प्लस आएगा, ठीक है। तो अब ध्यान से सुनो, आर के ऊपर क्योंकि प्लस आ रहा है तो जितना ज्यादा, जितना ज्यादा कार्बोकैटायन मेरा स्टेबल होगा, कार्बोकैटायन, कार्बोकैटायन स्टेबल होगा, उतना ही फास्ट आपका रिएक्शन होगा, या फिर मैं बोल सकता हूं उतना ही स्टेबल आपका रिएक्शन होगा। तो आपको क्या देखना है, आपको यह देखना है कि कौन सा कार्बोकैटायन ज्यादा अच्छे से स्टेबल है, ठीक है। अब सर कैसे पता चलेगा इनकी स्टेबिलिटी के बारे में? नॉर्मली तो हमें पता है कि जो कार्बोकैटायन है वो तीन दो एक से होता है, मतलब तीन डिग्री ज्यादा स्टेबल होता है, फिर दो डिग्री, फिर एक डिग्री। मैंने इंडक्टिव इफेक्ट में आपको ये कराया हुआ है और हाइपर कॉन्जुगेशन में भी सेम टॉपिक से कराया हुआ है। आगे मैं आपको थोड़ी सी और बताऊंगा बॉन्ड फिजन के बारे में, वो नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा, ठीक है। अभी तो आपको ये समय ये याद होगा, लेकिन इसमें कैसे याद रखें, तो इसमें आप एक तरीके से याद रख सकते हो अन्ना। अन्ना मतलब कि एरोमेटिक वाला ज्यादा स्टेबल, ठीक है, एरोमेटिक वाला ज्यादा स्टेबल। फिर आता है आपका नॉन एरोमेटिक, नॉन एरोमेटिक, फिर आता है आपका कौन सा, एंटी एरोमेटिक। जी हाँ, एंटी एरोमेटिक बाद में आता है ना, याद रखना ये चीज। अन्ना से याद रखोगे, अगर कोई एरोमेटिक कंपाउंड है तो ज्यादा स्टेबल, अगर नॉन एरोमेटिक है तो उससे थोड़ा कम, और एंटी एरोमेटिक है तो सबसे कम स्टेबल, ठीक है। ये स्टेबिलिटी के अकॉर्डिंग अपन चलेंगे, है ना। चलो अपन आगे चलते हैं। सबसे पहले क्या करना है, इन सबको तोड़ो, आ जाओ तोड़ते हैं। ये देखो, ये टूटा, ये प्लस बना, ये टूटा, ये प्लस बना, ये टूटा, ये प्लस बना, तो कैसा बनेगा देखो, ये बना आपका ऐसा। तो ये वाला अपन कर चुके हैं, याद आना चाहिए सबको, क्या है, चार पाई इलेक्ट्रॉन सिस्टम, याद आ रहा है ना, चार पाई इलेक्ट्रॉन सिस्टम, बढ़िया। चलो इसकी बात करो, देखो कैसा देखेगा, एक दो तीन चार पांच छह सात, ठीक है। तो कैसे बनाएंगे इसको, ये बना मैंने एक, ठीक है, इसको थोड़ा टेढ़ा टूढ़ा करके बनाना पड़ेगा, ठीक है। तो ये बना मेरा एक ऐसा, ये एक ऐसा, ठीक है, ये एक ऐसा, ये सीधा, ये सीधा, ये सीधा, और एक दो तीन चार पाँच छः और जोड़ दो पूरा सात, ठीक है, one two three four five six seven, ठीक है, ऐसा कुछ बन रहा है ये। और यहाँ कहाँ कहाँ पे डबल बॉन्ड है, अगर ये आपका प्लस है तो इसका एक बगल में इधर है ऐसा, और इसका एक बगल में इधर है, ठीक है, ऐसे, ठीक है। तो आपको ये दिख रहा है। और एक और नीचे है आपका, तो एक इसको छोड़ दो, <clears throat> डबल सिंगल फिर एक डबल, ऐसा ऐसा आपको ये स्ट्रक्चर दिख रहा है। इसकी बात करो, इसमें कैसा दिखेगा, ये आपका ट्रायंगल और यहां पर डब्बा, ठीक है। अब जरा देखना है कौन सा एरोमेटिक है, कौन सा नॉन एरोमेटिक है और कौन सा आपका एंटी एरोमेटिक है। चलो आ जाओ, देखो क्या आंसर होने वाला है। ये आपको दिख रहा है कितना है, देखो plus single double, double single double, double single double, बढ़िया एरोमेटिक है, कोई दिक्कत नहीं। प्लेनर है, साइक्लिक तो दिख ही रहा है, ठीक है। sp2 हाइब्रिडाइजेशन है या नहीं, बस उसको चेक करना है। हर कार्बोकैटायन की क्या होती है हाइब्रिडाइजेशन, sp2। ये डबल से जोड़ा है तो छोड़ दो, ये डबल भी छोड़ दो, ये डबल छोड़ दो, ये डबल छोड़ दो, ये भी छोड़ दो, ये भी छोड़ दो, सब sp2 ही है, बढ़िया एकदम। चलो इसको गिन लो, एक दो तीन चार पाँच छह, पाँच छह मतलब एरोमेटिक तो है, बिल्कुल बढ़िया, ठीक है। तो ये एरोमेटिक है, हकल रूल फॉलो कर रहा है ना, ठीक है। बीच में से मत आना वो वीडियो के, वरना छह मैं बोलूंगा तो कहोगे कैसे एरोमेटिक है, ठीक है, थोड़ा पीछे देख लेना, ये एरोमेटिक है, ठीक है। चलो इसकी बात करते हैं पहले वाले की। पहला वाला जो मुझे दिख रहा है वो एक दो तीन चार दिख रहा है, साइक्लिक है, sp2 भी है, बहुत बढ़िया, sp2 है, कॉन्जुगेशन है क्या, plus single double, double single double, plus single, double single plus, बढ़िया, कॉन्जुगेशन बहुत प्यार से दिख रहा है, ठीक है। तो कॉन्जुगेशन भी है, प्लेनर भी है, और आपका sp2 दिख रहा है, ये sp2 है, बाकी सारे के सारे sp2 हैं। क्या बचा देखो, एक दो तीन चार, मतलब चार पाई इलेक्ट्रॉन सिस्टम है, मतलब ये क्या हो गया, एंटी एरोमेटिक, एंटी एरोमेटिक हो गया।
ठीक है, इसकी बात करते हैं। देखो प्लस सिंगल डबल ये बहुत बार देख चुके हैं, ये भी हमारा एरोमेटिक है। कैसे है सर, यहाँ पे तो टू पाई इलेक्ट्रॉन सिस्टम है ना। अरे तो टू पाई क्यों नहीं होगा, अगर एन की वैल्यू जीरो रख दूं तो, तो four into zero zero plus two, two बचा ना, इसलिए तो ये भी क्या है, एरोमेटिक है। तो पीपीटी कौन देगा, ज्यादा स्टेबल जो कार्बोकैटायन बनाएगा, कौन बनाएगा, एरोमेटिक वाले बना रहे हैं, एरोमेटिक वाले बना रहे हैं, तो आपका आंसर होगा सेकंड वाला और वन वाला, दोनों ही यहाँ पे AgNO3 के साथ पीपीटी देंगे, क्योंकि ये अनस्टेबल है तो मतलब इसका कार्बोकैटायन अनस्टेबल होगा, और अगर ये अनस्टेबल हो गया तो पीपीटी नहीं बनाएगा, वो पीछे ही जाना चाहेगा, वो वापस ये बनाना चाहेगा, ठीक है। और जो कार्बोकैटायन स्टेबल होगा तो ये हमेशा आगे जाना चाहेंगे, और आगे तो हमेशा पीपीटी बन रही है, समझ गए ना, रिएक्शन होगी ना तो पीपीटी बन जाएगी, ये करेगा ही नहीं, पीछे जाएगा। क्लियर है, समझ गए? चलो तो ऐसे आपको समझना है, ये वाले ऑर्डर को ना भूलें, सबसे इंपॉर्टेंट है इस चीज में ये आपका ऑर्डर, अन्ना, ठीक है, अन्ना, ऐसे अन्ना, ए एन ए और ए ए, अन्ना से याद रखना, अन्ना आना जैसे याद रखना है वैसे याद रखना, मगर ऐसे याद रखना। अन्ना इसलिए बोला क्योंकि आ बाद में आपको फील हो रहा है अन्ना ऐसे, ठीक है। चलो आगे फिर आपका which of the compound have more dipole moment, more dipole moment एक और दो में से कौन सा ज्यादा डायपोल मोमेंट होगा। पहली चीज तो इसको हटा दो, क्यों, चार्ज चाहिए, सिंपल सी बात है, चार्ज का सेपरेशन ज्यादा होगा, डायपोल ज्यादा होगा, इतना याद रखो बस। अब इसकी बात करते हैं, पहला वाला इसको ले लो, दूसरा वाला इसको ले लो, ठीक है। यहां पर नेगेटिव इधर है, यहां पॉजिटिव इधर है, यहां नेगेटिव इधर है, पॉजिटिव इधर है। मैं ये मानता हूं, मैं ये मानता हूं नेगेटिव पॉजिटिव जब पास में होते हैं, ठीक है, तो अपन ने एक कंडीशन पढ़ी थी ना कि नेगेटिव और पॉजिटिव अगर पास में है तो स्टेबल कंपाउंड है, ये मैं मान रहा हूं। लेकिन डायपोल में क्या होता है ना, डायपोल में जो आपका नेगेटिव और पॉजिटिव अगर दूर है, सेपरेशन ज्यादा है, डिस्टेंस ज्यादा है, तो डायपोल मूवमेंट भी ज्यादा होगा। तो ये वाला आपका आंसर होगा पहला वाला, ठीक है। तो आपको इस तरीके से थोड़ा समझना है, कैसे समझोगे, डायपोल मूवमेंट, ओ, डायपोल जो रहता है आपका वो भी प्रोपोर्शनल होगा स्टेबिलिटी ऑफ कार्बोकैटायन के, स्टेबिलिटी ऑफ कार्बोकैटायन, तो जो भी है हमारा करता धरता कार्बोकैटायन है, ठीक है, समझ गए ना। तो बस ये आपको ऐसे समझना है, क्लियर, बढ़िया, ठीक है, खुश ना एकदम, तो आपको ऐसे कुछ से अच्छे समझना है, ठीक है। चलिए ठीक है, तो ये थे हमारे सारे के सारे एरोमेटिक के बारे में। आपको कहीं पर भी अगर उसने पूछ लिया कि एसिडिक, एसिडिक सबसे अच्छा कौन सा होगा, तब भी आपको रिंग के ऊपर चार्ज को स्टेबल करना है। मान लो कि उसने रिंग के ऊपर OH लगा दिया, ठीक है, तो आपको क्या करना है, रिंग के पास में जो चार्ज बन रहा है उसमें देखना है कि वो एरोमेटिक है, नॉन एरोमेटिक है या एंटी एरोमेटिक है। तो मैंने आपको इसका ऑर्डर भी आपको समझा दिया, उसी ऑर्डर से आपको चलना है हमेशा, ठीक है। तो बस इतना ही पूछा जाता है Aromaticity में कि कौन सा एरोमेटिक है, कौन सा नहीं है, कौन सा डायपोल ज्यादा है या फिर कौन सा स्टेबल ज्यादा है, तो ये सब चीजें पूछी जाती है। उम्मीद कर रहा हूं आपको पूरे अच्छे से समझ में आ गया होगा, ठीक है। हर चीज को अच्छे से देखना, लाइन बाय लाइन देखना, प्लेनर, साइक्लिक, ये सब ये सब ये सब, ठीक है, उससे बहुत अच्छी मदद मिलेगी, ठीक है। लेकिन किसी भी चीज को स्किप करके भागने की कोशिश मत करना, चीजें गलत हो जाती हैं, ठीक है। चलिए फिर मैं आपसे मिलूंगा आने वाली वीडियो में, और मैं मिलूंगा वहां LearnoHub फ्री ऐप पर बेस्ट जहां। Thank you so much, bye bye, ख्याल रखिएगा।